दोस्तों पूरी कहानी सुनना जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, और उसके बाद में आप लोग खुद बताना कि क्या इसका कोई और सॉल्यूशन हो सकता था या फिर ये जो किया गया वो बिल्कुल सही है। और ये एक पर्टिकुलर एक सिंगल कहानी नहीं है। आज ही के न्यूज़पेपर में यहाँ पर दो स्टोरी ऐसी देखने को मिलती हैं जिसमें यहाँ पर एक बच्चे ने भी ऐसा किया, यहाँ पर अपने माँ बाप को जो है बेसिकली मम्मी पापा को एक लेटर लिखा और उसमें ये बोला गया कि मैं आपकी जो एक्सपेक्टेशन थी उनको पूरा नहीं कर पाए, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर ये काम कर रहे हैं, मतलब एक तरीके से अपनी लाइफ को एंड कर देना। अभी यहाँ पर दोनों कहानी मैं आप लोगों के साथ में कंपेयर करके बताऊंगा आप लोगों को, और फिर थोड़ा सा सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस बात की मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं, चाहे ज़िंदगी में आप लोग कहीं भी किसी भी मुकाम पे क्यों ना हो, एक बार आप लोगों के मन में ये जरूर आता होगा कि हाँ यार, क्योंकि लाइफ में कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है तो लाइफ को एंड कर लेते हैं। आप लोग ही क्या रहे हैं इसके बारे में, ऐसा कभी ना कभी दिमाग में आया कि नहीं आया? पर लेकिन इस टाइम पर हम क्या कर सकते हैं, तो उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। और इसी के साथ में आज का लेक्चर कुछ ज़्यादा ही स्पेशल रहने वाला है। रीज़न क्या है वो आप लोगों को थोड़ा सा भी आगे चलते ही पता चल जाएगा इस आर्टिकल के बाद में। आप लोगों को आज जो है बहुत ही कुछ जानने को मिलेगा जिसमें आप लोगों का मजा आने वाला है। वो बहुत ही कुछ क्या है, वो है सरप्राइज। मैं आप लोगों को अभी नहीं बताऊंगा, पहले इसको ख़त्म करते हैं, इसके बाद में वो सरप्राइज मैं आप लोगों के सामने ओपन करूंगा, क्योंकि आज जो है कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो कि नॉर्मली आप लोगों को मतलब एक अपग्रेड माइंड करके आप लोगों का जाएगी। एग्जैक्टली <laughs> कुछ नहीं यहाँ पर लिख दिया है कमेंट बॉक्स में, तो बहुत ही कुछ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। पर लेकिन सबसे पहले जब मैं दो इन न्यूज़ के बारे में बात कर रहा हूँ उसको आप लोग एक बार ध्यान से सुनिए। आज की डेट में 99% लोग जो हैं वो क्या करते हैं, वो किसी एक इंसान के साथ में रिलेशनशिप में रहते हैं और उसी इंसान को जो है वो अपनी दुनिया बना लेते हैं, मतलब उसके बाहर उनको कुछ नहीं दिखाई देता है। अगर उस इंसान के साथ में वो अच्छा फील करते हैं तो उनको अच्छा लगता है, उस इंसान के साथ में बुरा फील करते हैं तो उनकी दुनिया बदल जाती है, उनको बुरा लगने लगता है। ये सबसे ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन क्रिएट करता है, जिसकी वजह से ऐसे इंसिडेंट यहाँ पर सामने निकल कर आते हैं। ये एक मेडिकल की छात्रा थी जो बेसिकली गाजियाबाद के अंदर में रह रही थी। जो लड़का था जिसके साथ में रिलेशनशिप में थी वो मुंबई में कोई बोनी कपूर स्कूल ड्रामा है, वहाँ से कुछ एक्टिंग क्लास ले रहा था। ये बेसिकली शाम को मिलते हैं तो यहाँ पर पर्टिकुलर सोसाइटी में जो एनसीआर में गाजियाबाद है वहाँ पर। उसके बाद में लड़का कहता है कि रूम से चली जाती है, उसके बाद में फिर से बैक आती है और वहाँ पर जाकर सुसाइड कर लेती है। अब यहाँ पर ये क्लियर नहीं है कि इन्होंने खुद ने सुसाइड किया है या फिर यहाँ पर इनको धक्का दिया गया है। पर हाँ, यहाँ पर जब मैं पूरे सारे तथ्य पढ़ रहा था तो यहाँ पर यह पता चला, इनके घर वालों से पूछा गया कि लड़की जो है वो डिप्रेशन में चल रही थी। एक मेडिकल की स्टूडेंट डिप्रेशन में चल रही थी और उसने यहाँ पर इस तरीके की एक तरीके से आप लोग बोलो यहाँ पर ऐसा स्टेप उठाया। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो बेसिक चीज क्या निकल कर आती है जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि जिंदगी में अपनी जो लाइफ है वो एक इंसान के इर्द गिर्द मत घुमाइए। अगर वो इंसान दुखी हो गया तो आप लोगों की ज़िंदगी में भूचाल आ गया, और वो इंसान खुश है तो आप लोगों की ज़िंदगी बल्ले बल्ले चल रही है। और इस बात की मैं गारंटी देता हूं कि एक इंसान के साथ में हमेशा आप लोग खुश नहीं रह सकते कि उसी इंसान के इर्द गिर्द आप लोगों की लाइफ घूमे। हर एक लाइफ में अलग अलग इंसान है ना। आप लोगों के पास में मम्मी है, आप लोगों के पास में भाई है, बहन है, पापा है, कोई ना कोई यार दोस्त ऐसा होगा जिसके साथ में आप लोग फालतू के गप्पे फेंकने पसंद करते हैं, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती होगी। तो एक हज़ार ऐसी चीज़ें होती हैं लाइफ में कि इंसान को कहीं ना कहीं किसी न किसी के साथ में कुछ ना कुछ शेयर करता हुआ पाया जाता है। तो आप लोगों की लाइफ में कोई ना कोई यहाँ पर ऐसा इंसान होना चाहिए जिसको आप लोग ये देखकर चलो कि सारी चीज़ें इसी इंसान के ऊपर नहीं डालनी है लाकर, ठीक है। तो हमेशा जिंदगी में एक ऐसा इंसान रखो जो कि यहाँ पर ठीक है आप लोग रिलेशनशिप में हो, आप लोग उसके साथ में लाइफ को लीड करना चाहते हो, वो एक पार्ट है लाइफ का, वो कंप्लीट लाइफ नहीं है। मैं मैक्सिमम 99% लोग क्या करते हैं उसको अपनी कंप्लीट लाइफ बना लेते हैं और यहीं से ही सारी कहानी खराब हो जाती है। तो वो लाइफ का एक पार्ट है, लड़की हो चाहे लड़का हो। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आप लोगों का करियर, वो है आप लोगों की हेल्थ, वो है आप लोगों को ज़िंदगी में मेहनत कर कर अपने पैरों पर खड़ा होना, क्योंकि उस टाइम पर कोई नहीं आने वाला है जब आप लोग परेशान रहोगे, फ्रस्ट्रेट रहोगे, अगर खुद से मेहनत करना आप लोग नहीं सीखोगे। अक्सर कहते हैं, मेरे पास से मैसेज आते रहते हैं, मेल आते रहते हैं, सर वो छोड़ के चला गया, वो छोड़ के चली गई। अगर कोई छोड़ के चला गया, छोड़ के चली गई, सबसे पहले अपने करियर पर फोकस दो, अपनी हेल्थ पर फोकस दो और अपना जिंदगी में अर्निंग करो ताकि दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट न रहना पड़े। तो अपनी लिए जीना स्टार्ट कर दो इमीडिएटली, और देखना जितना फोकस अपने ऊपर आएगा उतना ही शानदार तरीके से आप लोगों का रिजल्ट देखने को मिलेगा। वरना किसी दिन जो है इस तरीके से लिपटे मिलोगे किसी काले से कपड़े के अंदर में और कोई पूछेगा भी नहीं आठ दस बेसिकली महीने के बाद में कि कोई इस धरती पर ऐसा था भी क्या, वो इंसान जो है वो चला जा चुका है। तो ये चीज़ आप लोग समझना और इस चीज़ को अपने लिए नहीं दूसरों के भी साथ में शेयर करना, और किसी इंसान के साथ में ऐसा इंसान आप लोग बन जाइए ताकि उसको ये इस तरीके की चीज़ें आप लोग बता सको। क्योंकि जब इंसान फ्रस्ट्रेशन होता है, इरिटेशन होता है, तो उसको लगता है कि this is the best solution, पर मेरी मानो उससे भी बेहतरीन सॉल्यूशन है ज़िंदगी में। अगर ये आप लोगों के लिए बेस्ट सॉल्यूशन लगता है तो ये किसी के लिए आप लोगों को इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। कुछ दिन के लिए घर वाले भी रोएंगे, उसके बाद में भूल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि उनको भी अपने काम करने, उनको भी ज़िंदगी चलानी है। पर हाँ, टाइम टू टाइम जो है चीज़ें याद आती रहेंगी, तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखना, ठीक है। तो ये बेसिकली आप लोग यहाँ पर देखना, तो हमेशा चीज़ों को अच्छे से लेकर चलना। इसी के साथ में आज एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है, उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा, काफ़ी अच्छे से हम लोग बातें डिस्कस करेंगे। और हाँ, अभी बीपीएससी का रिजल्ट आया और ओपीएससी का भी शायद उड़ीसा वाले का भी रिजल्ट आया, तो बहुत कई सारे बच्चों के मेल आ रहे हैं, वो कह रहे हैं सर हमारा नाम ले दो, ठीक है। तो कई सारे मेल में देख रहा था यहाँ पर, तो यार देखो अभी लगे रहो, ठीक है, अभी इन सिचुएशन को आप लोग थोड़ा सा देखो, अभी लगे रहो, फाइनल रिजल्ट लेकर आओ, तब जिंदगी जीने में मजा आने वाला है, ठीक है। अभी एक बच्चे ने तीन बार मेल कर दिया, कह रहा है सर आपने मेरा नाम नहीं बताया, मेरा प्रीलिम्स क्लियर हो गया है, ठीक है।
ठीक है, मैं बता दूंगा नाम, टेंशन मत लो, पर लेकिन मैं चाहता हूं कि अभी आप लोग उन चीज़ों को लेकर डाइवर्ट ना हो, फाइनल रिजल्ट लेकर आओ तो यहाँ पर तब आप लोगों को भी लगेगा एक तरीके से रिजल्ट हाथ में रहेगा। सोचो सबने अप्रिशिएट कर दिया, उसके साथ में फाइनल रिजल्ट नहीं आ रहा है तो फिर कैसा फील होता है। तो वो चीज़ें आप लोग देखो, तो कोशिश करो अपना ज़्यादा से ज़्यादा फोकस जो है अपना भी पढ़ाई पर लगाओ, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात है। एक मुझे आप लोग खुद बताना जो मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ, ये मतलब क्या है आज की डेट में। मतलब जब भी मैं ये न्यूज़ देख रहा हूँ मैं थोड़ा सा अंदर से दुखी सा हो जा रहा हूँ। आज हम लोग बैठे हुए हैं बेसिकली 26 तारीख के अंदर में, यहाँ पर जो लोग गए हुए हैं वो गए हुए हैं आप लोगों को पता है 12 तारीख से, ठीक है। 12 तारीख से 26 तारीख आ गई, कभी तो कोई मशीन टूट जा रही है, कभी कुछ हो जा रहा है, चौबीस अड़तालीस घंटे हो गए, काम जरा सा भी आगे नहीं बढ़ा है। आप लोग मुझे एक बात बता दो, मैं इसको ऐसे नहीं ले रहा हूं कि मैं किसी के लिए गलत बोल रहा हूं, नेगेटिव बोल रहा हूं। अगर यहाँ पर कोई पॉलिटिशियन, अगर यहाँ पर कोई पॉलिटिशियन होता या फिर उसके परिवार का कोई बच्चा होता या फिर कोई परिवार का मेंबर होता तो यहाँ पर इतने दिन लगते क्या? यहाँ पर आज की डेट में आप लोग देखो यहाँ पर सिचुएशन क्या हो गई है, कोई मशीन आ रही है उसको अड़तालीस अड़तालीस घंटे आने में लग जा रहे हैं, कोई टूट जा रहा है तो चौबीस चौबीस घंटे तक काम नहीं चल रहा है। तो सिचुएशन समझो, वो अच्छी बात है कि लोग वहाँ पर अभी जो है उनकी बेसिकली सेहत जो है वो ठीक है, कहीं ना कहीं वहाँ पर सामान पहुँचा दिया गया है, पर लेकिन ये कुछ ज़्यादा लापरवाही वाली बात नहीं लग रही है। यहाँ पर एक तरीके से ऐसा लग रहा है कि हाँ ठीक है चल रहा है आराम। अड़तालीस घंटे आप लोग सोच रहे हो कि हमारे पास में सारी फैसिलिटीज़ हैं आज की डेट में, हम लोग कहीं से कुछ भी ला सकते हैं। अगर ऐसी बात है तो यहाँ पर अगर पॉलिटिशियन कहीं जाते हैं किसी रास्ते पर तो वहां पर ऐसी मशीन आ रही है तो जाम में खड़ी हुई है। नॉर्मल अगर आप लोग सोचो तो इसको तो बिल्कुल ऐसे रास्ता मिलना चाहिए जैसे एम्बुलेंस को मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो एम्बुलेंस में तो एक इंसान की जान जाती है कि हाँ एक इंसान है कोई एम्बुलेंस के अंदर में, यहाँ तो इकतालीस लोग हैं बेसिकली इस टनल के अंदर में। और डेली का ये ऐसी न्यूज़ देखने को मिलती है कि यहाँ पर भाई साहब आज इस मशीन ने काम नहीं किया, यहाँ से ड्रिल किया, ये नहीं हो पाया, 48 घंटे से कुछ चल नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि उसके सामने कुछ ऐसी चीज आ गई जो कट नहीं रही है। तो 48 घंटे से वो चीज नहीं कट रही है, हमारे पास में ऐसी मशीन नहीं है। आप लोग सोच के देखो, मतलब मंगल ग्रह पर हम लोग जा रहे हैं, हम लोग जमीन में गहराई पर जा रहे हैं, पर लेकिन सोच के देखो ये मतलब मैं इसमें कुछ बोलना चाह नहीं रहा था, पर लेकिन डेली का जिस जब इस तरीके की न्यूज़ निकल कर आती है तो बड़ा ही इरिटेटिंग वाला माहौल लगता है। ऐसा लगता है कि हाँ ठीक है चल रहा है, एक काम बराबर में करते रहेंगे आराम आराम से। तो वो वाली सिचुएशन है। किसी पॉलिटिशियन को या किसी ऐसे जो बिजनेसमैन को यहाँ पर रख दो इसके अंदर ले जाकर, मतलब 48 घंटे तो यहाँ पर इन्होंने काम नहीं किया, उस इंसान को 48 घंटे में वहां से ना निकाल कर लेकर आ जाएं तो आप लोग मुझे बताना। तो ये चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये मतलब लापरवाही वाली लग रही है यार मुझे जो भी है, ठीक है। और राजस्थान वालों कॉन्ग्रेचुलेशंस, काफी अच्छे से आप लोगों ने वोटिंग किया, और अच्छा होना चाहिए था, कम से कम 80 से 90 वोटिंग जाना चाहिए तब जाकर और अच्छे से मजा आए, पर फिर भी ठीक है जो भी आप लोगों ने किया अच्छा है, लगे रहो, ठीक है। इसी के साथ में आज है 26 नवंबर। इंटरेस्टिंग चीज बताऊं मैं आप लोगों को, मैं पूरे न्यूज़पेपर में घूम गया, कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन डे के बारे में नहीं आज, ठीक है। वो चीज मुझे बड़ी सरप्राइजिंग लगी जब मैं यहाँ पर न्यूज़पेपर देख रहा था।
ठीक है। कई सारी पॉलिटिकल पार्टी जो है नॉर्मली छापा करती थी यहाँ पर। दुनिया भर के एडवर्टीजमेंट हैं, अलग अलग कई सारे एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेंगे, पर एक भी एडवर्टीजमेंट ऐसा नहीं है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का जो कि कॉन्स्टिट्यूशन डे के बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूँ आज के न्यूज़पेपर में, ठीक है। तो ये चीज मुझे बड़ी सरप्राइजिंग लगी। इवन छठ पूजा के लिए भी एक आर्टिकल है यहाँ पर, पर कॉन्स्टिट्यूशन डे के लिए यहाँ पर कोई भी आर्टिकल देखने को नहीं मिला मुझे। रीजन क्या है इसका आप लोग खुद बताओ। रीजन यहाँ पर यह है क्योंकि सारे के सारे जो हैं इलेक्शन में बिजी चल रहे हैं, उनको याद ही नहीं रहा कि आज एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन डे भी देखने को मिलता है, उनको याद नहीं रहा। कोई बात नहीं है, हम नहीं भूलने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार तरीके से मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा और बहुत सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। मतलब मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि कोई एडवर्टीजमेंट किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं आएगा, खासकर कॉन्स्टिट्यूशन डे के बारे में। <laughs> चलिए अच्छा है। तो कौन है यहाँ पर, इनका नाम आप लोग बताइए, मैं तो बहुत कुछ डिस्कस करूंगा। पर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों की जो अक्टूबर मंथ का जो आप लोगों का करंट अफेयर है कंपाइलेशन, ये आज शाम को आप लोगों को यहाँ पर ये बेसिकली पांच बजे देखने को मिलेगा। तो इसको आप लोग एंजॉय कर, पांच बजे डालो या तीन बजे डालो बताइए आप लोग, पांच या तीन में से एक चूज कर लीजिए, पांच बजे या फिर तीन बजे, आप लोग कौन सा सही लगेगा आप लोग वो बता दीजिए, उसी टाइम इसको पब्लिश कर देंगे। पांच या तीन में से एक चूज कर लीजिए, चार भी कर सकते हैं वैसे, <laughs> ठीक है। चलो एक ऑप्शन हो गया तीन, दूसरा ऑप्शन हो गया चार, ठीक है, एक ऑप्शन हो गया पांच, ठीक है। तो क्या होना चाहिए शाम को बता दीजिए मुझे। तो यहाँ पर इसको बेसिकली पूरे अक्टूबर महीने की जो है आज आज शाम को आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगी तीन बजे, ठीक है। सबसे पहले तीन वालों ने बोला तो तीन बजे ये वीडियो आपको सारी प्रोवाइड कराई जाएगी। संडे है, फिर कुछ घूमने वूमने भी जाते हैं, तो तीन से लगभग पांच तक आप लोगों की वीडियो कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो तीन बजे आज शाम को इसको प्रोवाइड करा देंगे। तो ये था बेसिकली इसके बारे में, तो ये आप लोग याद रखिएगा। बाकी एक फॉर्म है आप लोग का आईबी का, इंफॉर्मेशन जो सॉरी इंफॉर्मेशन बोल रहा हूँ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आ रही है, इंटेलिजेंस ब्यूरो वाला, वो अगर आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो बड़ा ही एक अच्छा सा पेपर है, एक लुक्रेटिव जॉब है आप लोगों के लिए, उसके लिए आप लोग ट्राई करिएगा। बाकी आप लोग देखना उसमें 27 ईयर एज है उसमें, और काफी एक अच्छी एक आप लोग बोल सकते हो अपॉर्चुनिटी है, जिंदगी संवारने के लिए बड़ी ही बेहतरीन चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तीन बजे डालते हैं, ठीक है। तो यहां पर मैं बात करूंगा आपसे कॉन्स्टिट्यूशन डे के बारे में, और कॉन्स्टिट्यूशन डे के साथ में बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों से डिस्कस करूंगा। और ये बेसिकली मैं जो क्लासेस चल रही हैं एप्लीकेशन के अंदर वहां पर पढ़ा चुका हूं, तो जो क्वेश्चन पूछूंगा मैं कम से कम उन लोगों से तो एक्सपेक्ट करूंगा जिनको मैं ये बातें पढ़ा चुका हूं, ठीक है, उनसे मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि वो इसका आंसर देंगे। बाकी जो फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं वो अच्छे से सुनते चलना। पूरे संविधान की कहानी मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसमें हम लोग अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो अमेंडमेंट हुए हैं लेटेस्ट, वो अमेंडमेंट भी देखेंगे, कैसे कैसे हमारा संविधान है वो भी बातें मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। तो काफी सारी बातें करेंगे। पर इससे पहले एक न्यूज जो मुझे कल एक बच्चे ने भी बेसिकली वीडियो भेजी थी प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में, कि हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर एक फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो कि हमारे देश के द्वारा बनाए गए एक जहाज को उड़ाए बेसिकली यहाँ पर, और ये न्यूज जो है वो बहुत ज्यादा वायरल हुई। आखिर इसका सिग्निफिकेंस क्या है?
ये चीजें यहाँ पर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। ये ऐसे काम करने की जरूरत क्या पड़ती है, ये बात मैं आप लोगों से यहाँ पर डिस्कस करूंगा। ये वीडियो जो है बहुत ज्यादा शेयर, शेयर हुई यहाँ पर एक तरीके से, और काफी सारे इसके ऊपर डिबेट डिस्कशन भी हुए। तो first prime minister of India बन गए हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब, जिनके द्वारा यहाँ पर ये पर्टिकुलर इस तरीके की चीज में पार्टिसिपेट किया गया। क्या आज लोगों को एक कहानी याद है? आप लोगों ने अक्सर एक कहानी सुनी होगी, नॉर्मली वो कहानी एक नेगेटिव सेंस में हालांकि बोली जाती है, मैं आप लोगों को बताऊंगा उसके बाद में फिर आप लोग समझना है यहाँ पर, ठीक है। वो जो पर्टिकुलर कहानी थी वो ये थी कि एक स्कूल के बच्चे जो हैं वो मिलकर कोई जहाज बनाते हैं, और वो जो जहाज है उसमें सारे आकर जो है अलग-अलग लोगों को इन्वाइट किया जाता है, बड़े-बड़े महानुभावों को सबको, कि हाँ ये पर्टिकुलर जहाज है, तो उसमें आकर बैठने के लिए सबको बोला जाता है, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है, बेसिकली सब आकर बैठ जाते हैं, तो जहाज जो है वो एक तरीके से उड़ने से पहले उसके अंदर में कुछ ना कुछ गड़बड़ होने लगती है। तो यहाँ पर मैक्सिमम लोग जो है डर जाते हैं, वो उतर जाते हैं, उतर कर चले जाते हैं, पर उस स्कूल का जो प्रिंसिपल है वो वहां से नहीं उतरता है। तो यहाँ पर सबने पूछा कि हवाई जहाज गड़बड़ था, बच्चे ट्राई कर रहे थे, आप उतरे क्यों नहीं, अगर हो सकता है कुछ अनहोनी घट जाती। तो स्कूल का प्रिंसिपल ये बोलता है कि हंस के बेसिकली कि मुझे यकीन था कि ये जहाज नहीं उड़ेगा, ठीक है, मतलब एक तरीके से मतलब अपने बच्चों पर ये यकीन था कि ये जहाज नहीं उड़ेगा। तो ये क्या है, ये एक तरीके से नेगेटिव सेंस दिखाता है कि बच्चे जो है इतने कैपेबल नहीं है कि इस तरीके का कोई जहाज बना देंगे, ये उड़ेगा ही नहीं। तो इससे क्या होता है, ये होती है एक तरीके की नेगेटिव चीज होती है कहीं ना कहीं पब्लिसिटी कि हाँ हमारे बच्चे इतने कैपेबल नहीं है कि ऐसा जहाज बना देंगे कि वो उड़ जाएगा। अभी यहां पर इसके अपोजिट सोच के देखो, आज की डेट में हम लोग मैक्सिमम हथियार किससे खरीद रहे हैं, हम लोग खरीद रहे हैं यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से, इसी के साथ में हम लोग खरीद रहे हैं रसिया से, और इसी के साथ में हम लोग खरीद रहे हैं इसराइल से। तो इसलिए यहां पर अभी हम लोगों ने फ्रांस से खरीदे, आप लोगों को पता है, जो कि काफी न्यूज भी बनी थी। कौन सा खरीदा था फ्रांस से, हम लोगों ने रफेल खरीदा था। तो ये मैक्सिमम हमारे जो इक्विपमेंट है आज की डेट में जो हम लोग यूज करते हैं, वो इक्विपमेंट हमारे इन देशों से निकल कर आते हैं। तो इन देशों से इक्विपमेंट हमारे देश में पहुंचते हैं। अब ये जो देश हैं अपने इक्विपमेंट का प्रमोशन कैसे करते हैं, अपने इक्विपमेंट का प्रमोशन अगर आज की डेट में देखो, जैसे यूक्रेन के अंदर में लड़ाई चल रही है तो वहां पर यूएसए ने दुनिया भर के हथियार अपने प्रोवाइड करा दिए, ठीक है, अलग-अलग देश प्रोवाइड करा रहे हैं। तो ये एक तरीके का एडवर्टीजन, एडवर्टीजमेंट का मीडियम होता है कि यूएसए के द्वारा दिए गए हथियार से यूक्रेन ने रसिया को हरा दिया। तो आप लोग सोच के देखो कि रसिया की डिफेंस मार्केट के ऊपर इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, उससे हथियार लेने लोग बंद कर देंगे कि वो टिके नहीं पाए यहां पर, और रसिया जो यूएसए की डिफेंस मार्केट है वो एकदम बढ़ जाएगी, रसिया की डिफेंस मार्केट नीचे आएगी और यूएसए की डिफेंस मार्केट जो है वो ऊपर बढ़ जाएगी। ये चीज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। इसका मतलब क्या हो गया, इसका सीधा सीधा मतलब यहां पर यह हो गया कि ये एक एडवर्टीजमेंट का तरीका होता है कि हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर खुद हमारे देश के लीडर ने यहां पर आखिर जाकर बैठे इसके अंदर में, और हमारे ही देश के द्वारा ये इंडिजिनसली बनाया गया है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये निकल कर आती है कि लोगों को ये दिखाना कि ये सेफ है, किसी देश के लीडर का उसमें उड़ना, तो ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक एडवर्टीजमेंट का तरीका होता है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये पता चले कि हमारे देश का जो बेसिकली, बेसिकली हमारे देश में जो एचएएल है उसने यहाँ पर ये एक तरीके का लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट बनाया और वो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा उसको एक तरीके से उसके अंदर में बैठकर उसको उड़ाया गया और यहाँ पर ये दुनिया ने देखा और दुनिया ने इसको छापा। तो बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि हमसे कई सारी चीजें खरीदना चाहते हैं, पर लेकिन कई बार ये ट्रस्ट नहीं रहता है कि यार पता नहीं ये चीज सही होगी या फिर नहीं होगी। तो अभी जब यहाँ पर ये इस तरीके से सिचुएशन निकल कर आएगी और इस तरीके से हमारे लीडर्स में बैठकर इसकी फ्लाइट यहाँ पर देखने को मिली लगभग थर्टी मिनट की यहाँ पर, तो इससे ये समझ में आता है कहीं ना कहीं अगर चीजों को आप लोग ध्यान से देखोगे कि सबसे इंपॉर्टेंट बात कि एक ट्रस्ट क्रिएट होता हुआ नजर आएगा। दूसरा, हमारी डिफेंस इंडस्ट्री जो है उसको भी कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस आएगा और ये चीजें और ज्यादा आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी। जो दूसरों से हम लोग दुनिया भर के हथियार खरीद रहे थे वो खरीदना बंद करेंगे, अपने ही देश के अंदर में इंडिजिनसली यानी कि अपने आप जब हम लोग हथियार बनाएंगे, अपने ही देश में हथियार बनाने के लिए अपने ही लोगों को इंप्लॉयमेंट मिलेगा। हमारा जो पैसा है वो हमारे ही देश में हमारे ही किसी पीएसयू के पास में जाएगा, हमारे ही किसी बेसिकली कंपनी के पास में जाएगा, देश के बाहर ये पैसा नहीं जाएगा। और कल को चलकर लड़ाई जब होती है तो ये जैसे यूएसए हो गया या दूसरे देश हैं, कई बार ये आनाकानी करने लगते हैं हथियार प्रोवाइड कराने में, तो इससे क्या होता है हमारी सिक्योरिटी भी खतरे में पड़ती है। तो कहीं ना कहीं अगर हम लोग सेल्फ डिपेंडेंट होकर ये काम करना स्टार्ट करेंगे तो हमारी सिक्योरिटी भी खतरे में नहीं पड़ेगी, अपने आप हम लोग ये सारी चीजें करते हुए नजर आएंगे। तो ये क्या है ये आप लोग समझ सकते हैं कि ये काफी अच्छे से आप लोग इसको ध्यान रखिएगा कि ये बेसिक है कि हम लोग अपनी इस तरीके की चीजें हम लोग लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों से देखने का तरीका, नजरिया चेंज करो। यूपीएससी एस्पायरेंट हो आप लोग तो चीजों को ऐसे मत देखा करो, मतलब वो बेसिकली किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी का <laughs> वो था, बेसिकली क्या कहते हैं, फॉलोअर था। तो बच्चा जो मुझे लिख रहा था कह रहा सर देखो मोदी जी क्या ड्रामा कर रहे हैं। तो ड्रामा इसको वैसे मत देखो आप लोग कि इसमें बैठ रहे हैं यहाँ पर और मोदी जी नहीं उड़ा रहे हैं इसको, ठीक है, पीछे यहाँ पर बैठे हुए हैं, इनके आगे बैठा हुआ है जो मेन पायलट है जो कि यहाँ पर बैठा हुआ है, ठीक है। ये एक तरीका डेमोन्स्ट्रेशन है, चीजों को दिखाने का तरीका है कि हाँ ऐसे कुछ देखने को मिल रही है। और सबसे बड़ी बात है कि इंडिजिनसली हमारी ऐसी कैपेबिलिटी निकल कर आ रही है कि हम लोग ऐसा कर सकते हैं। तो ये तो हम लोग को प्राइड मूवमेंट होना चाहिए, फील करना चाहिए कि हम लोगों ने ऐसा कुछ बना लिया कि हम लोग अपने देश के लीडर को, वरना प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल अथॉरिटी है देश के अंदर में। अगर कल को कुछ भी हो जाए तो पूरी दुनिया में इसका एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, खबर बनती हुई नजर आएगी। तो ये सी सिचुएशन आप लोग यहां पर देखकर देखो, ठीक है। तो ये काफी एक तरीके से न्यूट्रल तरीके से चीजें देखा करो, ऐसा नहीं कि हर time political party, political party क्या होती है यार, आएंगी जाएंगी। देश के बारे में सोचा करो कि देश का क्या हो रहा है, पॉलिटिकल पार्टी के बारे में मत सोचा करो, अपने देश के फैन रहो, ना कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के फैन आप लोगों को रहना है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखो। तो यहां पर इसके बारे में याद रखना। तो यहां पर क्या है, ये ये लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है जो कि हमारे देश के अंदर में बेसिकली बनाया गया। ये एक तरीके का ट्रेनर वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तीस मिनट तक यहां पर उड़ाया गया यहां पर ये।
और ये एक पर्टिकुलर जो इस तरीके की कैपेबिलिटी दिखाई गई है ये आप लोग आगे समझ पाएंगे। एच ए एल के द्वारा यहाँ पर चीजें डेवलप की गई है, ते आप लोग याद रखना। तो यहाँ पर सक्सेसफुल फ्लाइट जो है तेजस नाम है, आप लोग याद रखना। कल को अगर पूछा जाए कौन सा एयरक्राफ्ट उड़ा है प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा, तेजस उड़ाया है, बेंगलोर से उड़ाया, एच ए एल के द्वारा बनाया गया, लगभग 30 मिनट की फ्लाइट देखने को मिली। तो हमारी डिफेंस इंडस्ट्री को बहुत बड़ा बूस्ट यहां से मिलने वाला है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोगों को वैसे भी अगर कहीं लिखने के लिए आए तो वहां पर भी आप लोग इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखेगा, ठीक है। बेसिक इंपॉर्टेंट, अब आप लोगों ने पहले सुना होगा एपीजे अब्दुल कलाम सर ने भी इसके ऊपर बातें बोली थी जब उन्होंने उड़ाया था बेसिकली, ठीक है। उनके तो ये कहानी थी, उन्होंने पूरी बता दी कि मैं जिंदगी में चाहता था पायलट बनना, पर लेकिन सर जो है वो पायलट नहीं बन पाए। तो फिर आगे चलकर उन्होंने खुद ने इस चीज़ की ट्रेनिंग ली और ट्रेनिंग लेने के बाद में खुद से उन्होंने अपना जो है बेसिकली जहाज उड़ाया। तो जिंदगी में ना जज्बा ऐसा रखो, ठीक है, कि इस तरीके की फीलिंग आए आप लोगों को, आ रहा है कि सुन के नहीं आ रहा अच्छा, तो ये चीज़ें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग आइडिया रखेगा। कल को कई सारी चीजें इस तरीके की आप लोगों को देखने को मिलती है और पूछी भी जाती हैं, ठीक है। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, कई बार आप लोगों से यहाँ पर शेयर करने के लिए आ जाती है और कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट बन जाती है। जब हम लोग बात करते हैं अलग अलग लोकल एरिया में कई सारी, जैसे कि यहाँ पर कंबाला हो गया, ठीक है, आप लोगों को देखने को मिलता है, हम लोग जल्लीकट्टू, ये सारी चीजें हम लोग जो सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, कोक फाइट आप लोगों को देखने को मिलती है यहाँ पर। तो ये सारी चीजें क्या हैं, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलता है कि हमारे देश की कल्चर है, पर लेकिन इस कल्चर में कई बार कई सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं, तो इसलिए कई बार इनके ऊपर बैन लगाए जाते हैं। अगर आप लोग पर्टिकुलर एरिया से आते हैं, जैसे मान लीजिए आप लोग अगर यहाँ पर आप लोग आज के डेट में अगर बेसिकली जो कर्नाटका से आते हैं तो कर्नाटका से आते हैं तो कंबाला जो है, जिसको आप लोग यहाँ पर एक तरीके से भैंसा रेस बोलते हो, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर रिसेंटली एक बड़ी बेहतरीन मूवी भी आई थी, आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। तो इसी के साथ में अगर कोई ऐसी कल्चरल लोकल लेवल पर आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है तो आप लोग इसके बारे में याद रखना। अगर जल्लीकट्टू के बारे में बात करें तो साउथ इंडिया में आप लोग पहुंच जाना, वहां पर देखने को मिलेगा। कोक फाइट कहां पर आप लोगों को देखने को मिलती है, तो ये आप लोगों को बताना है। बेसिकली ये सारी चीजें कंपेयर करने के लिए आती हैं और इनको जब कंपेयर करने के लिए क्वेश्चन बनता है तो फिर आप लोगों को लगता है यार ये कहां से आ गया। तो इसलिए मैं आप लोग कह रहा हूं इसके बारे में थोड़ा सा एटलीस्ट आप लोगों को आइडिया रखना है, क्योंकि जब न्यूज बनती है तो फिर यहां पर आप लोगों से क्वेश्चन इसी तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा बात क्या है यहाँ पर, इसके ऊपर अक्सर जो है जब यहाँ पर किसी की जान चली जाती है तो इसको रोकने की बात की जाती है, पर लेकिन यहाँ पर इसको रोक नहीं पाते हैं। उसके पीछे रीजन क्या है, इसके पीछे है यहाँ पर कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हो एक तरीके की, मतलब एक पैटर्न आप लोग बोल सकते हो। पैटर्न क्या है, यहाँ पर दो चीजों में लड़ाई हो जाती है जब कोई भी ऐसी चीज यहाँ पर निकल कर आती है। वो दो चीजें क्या है मैं आप लोगों को वो बताऊंगा, जिससे आप लोग चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओगे और फिर हम लोग इसके बारे में डिस्कस भी करेंगे। आज की डेट में एक साइड में तो है यहाँ पर कल्चरल राइट आप लोगों को देखने को मिलते हैं और एक साइड में आप लोगों को देखने को मिलते हैं फंडामेंटल राइट, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर फंडामेंटल राइट के बारे में बात करूं तो आप लोगों को पता है पार्ट थर्ड में आप लोगों को फंडामेंटल राइट देखने को मिलते हैं आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक का। तो इसमें आप लोगों को फ्रीडम है, आप लोगों को अपनी जो कल्चर से रिलेटेड भी, रिलीजन से रिलेटेड भी अपने धर्म से रिलेटेड फॉलो करने की आप लोगों को बेसिकली है। अगर आप लोग रिलीजन के बारे में बात करते हैं, ठीक है, एक तो फ्रीडम हो गई आप लोग की आर्टिकल 19 के अंदर में कि आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा आप लोगों को रिलीजन से रिलेटेड आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक का ये अनुच्छेद दिए गए हैं जिसमें आप लोगों को ये वाली फ्रीडम देखने को मिलती है। इसी के साथ में यहां पर आप लोगों को आर्टिकल 29 जो है और आर्टिकल 30 यहां पर ये अगर आप लोग बेसिकली अपनी कल्चर से रिलेटेड खासकर जो माइनॉरिटी के अधिकार हैं उनके बारे में बात करते हैं, और एक साइड में ये सारे अधिकार आ गए और दूसरी साइड में आ जाता है यहां पर एनिमल क्रुएलिटी और राइट टू लाइफ। मतलब राइट टू लाइफ का मतलब क्या हो गया, राइट टू लाइफ का मतलब यहां पर यह हो गया कि एक इंसान जो है उस इंसान की जान चली जा रही है आर्टिकल 21 के अंदर में अगर आप लोग देखोगे कोई ऐसा गेम खेलने की वजह से। अब दोनों के बीच में बैलेंस बनाने वाली बात आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी कि यहां पर अगर राइट टू लाइफ के बारे में बात करते हैं तो एक इंसान की जान चली गई इस गेम की वजह से, और किसी एनिमल यानी कि जो जानवर है उसके भी हम लोग राइट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। आप लोगों को लगता है कि वो जानवर वो चीज करना चाहता है, हम लोग जबरदस्ती उसको ट्रेन कर रहे हैं और तब जाकर उससे चीज करा रहे हैं, उसको मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, उसके बाद में यहां पर ये सिचुएशन देखने को मिल रही है। तो क्या जानवर इसमें इंटरेस्टेड होगा? जानवर इसमें कभी भी इंटरेस्ट नहीं होगा। तो एक साइड में कल्चर आप लोगों को देखने को मिलते हैं, रिलीजन के बारे में बात करते हैं, फंडामेंटल राइट के बारे में बात करते हैं, एक साइड में इंसान की जान के बारे में बात करते हैं और एनिमल राइट के बारे में बात करते हैं। तो ये कई बार चीजें जो हैं आपस में कहीं ना कहीं अटक जाती हैं, अड़ जाती हैं, और फिर यहाँ पर ये केस जो है वो कोर्ट में पहुंचता है और इसके चलते फिर सिचुएशन देखने को मिलती है कि क्या यहाँ पर होना चाहिए। तो फिर भी आप लोगों को एक चीज देखने को मिलेगी जो कि यहाँ पर बैलेंस बनाने वाली बात आती है कि ये जो गेम है ये कहीं ना कहीं कल्चर का पार्ट है। जल्लीकट्टू जो साउथ में आप लोगों को देखने को मिलता है वहां पर जो एक तरीके से बुल टेमिंग की जाती है, ये माना जाता है कि अगर जल्लीकट्टू न हो तो जो वो जो बुल है आज की डेट में जो बुल की वो ब्रीड है वो ब्रीड खत्म हो जाए, क्योंकि वो रखी इसलिए जाती है क्योंकि वहां पर जल्लीकट्टू जैसा ये पर्टिकुलर त्योहार देखने को मिलता है। तो ये सिचुएशन आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, इससे ये हो गया कि कहीं ना कहीं अगर ये पर्टिकुलर हमारे कल्चर जो ये चीजें हैं हमारी अगर ये ना हो तो वो पर्टिकुलर ब्रीड की रिक्वायरमेंट नहीं है आज की डेट में, तो उससे एटलीस्ट वो ब्रीड जो है वो सर्वाइव कर रही है। तो ये चीजें बोल सकते हैं। तो मुझे क्या लगता है कि देखो सारे फेस्टिवल वगैरह ऐसी कल्चर की चीजें होनी चाहिए, पर लेकिन उस तरीके से होनी चाहिए ताकि किसी की जान न जाए एटलीस्ट, क्योंकि अगर जान ही चली गई, किसी की डेथ हो गई तो फिर सबसे बड़ी दिक्कत देखने को मिलती है। तो कोई ना कोई ऐसा बीच में बैलेंस बनाकर हम लोग चलें तो ज्यादा एक तरीके से अच्छा रहेगा, ये चीज आप लोग यहां पर बोल सकते हो। तो जब भी कोई ऐसी चीज निकल कर आए तो उसके बारे में आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, क्योंकि कई बार कई सारे ऐसे क्वेश्चन पूछ ले आते हैं ये इस तरीके की ट्रेडिशन के बारे में। आप लोगों को पता है जल्लीकट्टू के बारे में भी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था। तो बुल टाइमिंग जो कि पोंगल के टाइम पर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो फिर यहां पर इनको क्या करते हैं, इस तरीके से कई बार लोगों की जान जाती है, तो फिर बोला जाता है क्या हो गया, कंबाला यहां पर देखने को आप लोगों को मिल गया, ठीक है। 2014 के अंदर में आप लोगों को पता होना चाहिए कि एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बोलते हैं पेटा, मतलब people for ethical treatment of animal, यानी कि लोगों का एनिमल के लिए एक अच्छा बिहेवियर होना चाहिए। तो उसको लेकर यहां पर इनके ऊपर बैन भी लगा दिया गया था। पर इनके द्वारा बोला गया कि जल्लीकट्टू जो है वो सदियों पुराना हमारा एक कल्चरल फेस्टिवल है, हम लोग उसको ऐसे नहीं छोड़ सकते। तो इसके वजह से यहाँ पर चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो हल्का सा आइडिया इनके बारे में आप लोग रखिएगा, कल्चर के पॉइंट ऑफ से, राइट के पॉइंट ऑफ से। तो कई तरीके से आप लोग जब इनको कंपेयर करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर समझ में आएगा कि इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो इनके फेवर में भी लिखने के लिए आता है और अगेंस्ट में भी लिखने के लिए आता है। तो मैंने आप लोगों को बैलेंस बता दिया, अब किधर भी जाए तो आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो दोनों चीजें आप लोग यहां पर याद रखना। क्वेश्चन पूछ ले आते हैं, फंडामेंटल राइट की भी बात यहां पर आ जाती है जब ऐसी चीजें निकल कर आती है, ओके। तो बहुत ही बेसिक सी चीज थी यहां पर। अब मैं चलूंगा नेक्स्ट आर्टिकल की ओर, और एक आर्टिकल नहीं बेसिकली एक दौर चलने वाला है अब, ठीक है। अब मैं बात करूंगा आप लोगों से संविधान के बारे में, अपने प्यारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। 26 नवंबर को ही हम लोग अपना संविधान दिवस बनाते हैं, 26 जनवरी को नहीं बनाते हैं, ये याद रखना। इसके पीछे रीजन क्या था? इसके पीछे रीजन था कि हम लोगों ने बहुत सारे जो बेसिकली आर्टिकल थे वो इंप्लीमेंट करे थे और टोटल मिलाकर 16 आर्टिकल इंप्लीमेंट करे थे, ठीक है। तो ये याद रखना। अरे हाँ, डिसिप्लिन टेस्ट आप लोग रह गया। <laughs> आज भी संडे को भी आकर अगर आप लोग लेक्चर देख रहे हैं तो सबसे पहले तो बधाई हो। बहुत सारे लोग जो हैं संडे को छुट्टी मार लेते हैं। देखो, इसको कहते हैं जिंदगी में अपने आप को एक सही डायरेक्शन में लेकर चलना। अक्सर लोग जो हैं आलस के शिकार होते हैं, ठीक है। उनको ये लगता है कि हाँ ठीक है यार, एक आध दिन तो मौज कर लेनी चाहिए, ठीक है। पर लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, वो मौज भी ऐसी होनी चाहिए कि आप लोग पूरा दिन नहीं, आज मौज करना कैसे मौज कर सकते हैं कि बैठकर कोई एक मूवी देख ली, कोई भी जो भी आप लोगों को लगता है, ये इस तरीके की मौज आप लोगों को देखने को मिलनी चाहिए। आज जो है ठीक है, आप लोग पूरे हफ्ते एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आज जो है थोड़ी कम एक्सरसाइज कर लो, ठीक है, इस तरीके से आप लोग बोल सकते हो। पर इसका मतलब ये नहीं कि आज जो है बस ऐसे ही चल रही है, जिंदगी कट रही है, क्योंकि ये माना गया है, अगर एक तरीके से साइंटिफिक तरीके से मैं बात करूं, अगर आप लोग डिसिप्लिन में आ गए हैं और उस डिसिप्लिन को दो दिन तक अगर आप लोग कॉन्टिन्यूसली ब्रेक कर देते हैं तो आप लोग पुराने वाली स्थिति में पहुंच जाते हैं। समझो कि एक से डेढ़ महीना पीछे आप लोग पहुंच गए। उतना तकड़ा डिसिप्लिन लाने में फिर से आप लोगों को उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी। क्यों? अपने अपने दिमाग को आप लोगों ने कहीं ना कहीं ऐसी दवा दे दी जिसमें आप लोगों का दिमाग जो है वो कहीं ना कहीं मजे मजे लेने में आ गया, उसको ये फील हो रहा है कि इसी चीज में मजा है। तो वो मजा अगर आप लोगों ने दिमाग को देना स्टार्ट कर दिया तो ये समझना वो आप लोगों के करियर के लिए सजा बन जाएगा, अगर वो मजा उसको मजा आना स्टार्ट हो गया। क्योंकि ना तो वो टाइम पर उठने देगा, ना टाइम पर आप लोगों को सोने देगा, ना ही कुछ काम करने देगा। वो बस ये कहेगा पड़े रहो, शॉर्ट्स देखते रहो, रील देखते रहो और लाइफ को एंजॉय करते रहो। आप लोग एक बात देखना, यूट्यूब इतनी घटिया हरकतें करते जा रहा है आज की डेट में, अगर आप लोग चीजों को देखोगे, मतलब जो भी एजुकेशनल वीडियो है उनको देखना आप लोग यहाँ पर, और बात तो फालतू की चीजें आप लोग देखना, मतलब ये एक तरीके से आने वाले टाइम में ये कहीं ना कहीं आप लोगों को एक अलग ही नेचर देखने को मिलेगा सोशल मीडिया का। ये ऐसा था कि एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म की तरीके से स्टार्टिंग में यूट्यूब देखा जाता था, जब 2016 में यहाँ पर चीजें स्टार्ट की गई थी। पर लेकिन जब से टिकटॉक खत्म हुआ और ये सारी जो शॉर्ट्स वाली ये सारी चीजें और ये पता नहीं क्या क्या गंदगी आके भर गई, उसके तब से लेके आज तक का आप लोगों को देखने को मिलेगा रवैया चेंज हो गया।
एक टाइम हुआ करता था, अगर जो ट्रेंडिंग सेक्शन आप लोग जाकर देखोगे उसमें ऐसा रहा करता था कि पर्टिकुलर एक एक मतलब एजुकेशनल सेक्शन से भी कोई ना कोई वीडियो वहां पर रखा करते थे वो लोग, अलग अलग सेक्शन से वीडियो रखा करते थे। आज की डेट में क्या है, एक ही चैनल की तीन तीन वीडियो ट्रेंडिंग में देखने को मिलती है वहां पर, ठीक है। मतलब वो चाहते नहीं कि वहां पर रिप्रेजेंटेशन है, उनको ये चाहिए कि बस जिस पे दबाकर व्यूज आते हैं बस वही चीज वहां पर रहनी चाहिए। तो यूट्यूब जो है आज की डेट में एक अलग ही नेचर में आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। तो इसलिए आप लोगों को ये बात इसलिए बता रहा हूं कि यूट्यूब के ट्रैप में मत फंसो। जो चीज आप लोगों को यूट्यूब पर देखनी है आप लोगों को उसको डिसाइड कर लेना है और उसी के लिए यूट्यूब खोलना है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहीं पर ही slv की ही वीडियो आप लोगों को देखनी है, जो भी आप लोगों को देखनी है, अगर इंटरटेनमेंट की भी देखनी है, कुछ भी देखनी है, एक तो ये काम आप लोग करना है। दूसरा, एक वीडियो चलने के बाद में यूट्यूब आप लोगों का बंद हो जाना चाहिए, उसमें आप लोगों का ये नहीं होना चाहिए कि ऑटोमेटिक वो दूसरी वीडियो पर जाकर जंप हो गया, क्योंकि दिमाग को टफ काम लगेगा उसको रोकने के लिए। चीजें इतनी सारी हैं आज की डेट में, ठीक है। ये बात आप लोग यहां पर ध्यान रखना जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोगों की सर्चिंग जो होनी चाहिए वो आप लोग ऐसी रखो कि जो सर्च करो वही रिकमेंडेशन में आए। इसके अलावा आप लोग को अपने आप को बांध कर रखना पड़ेगा, यानी कि जैसा यूट्यूब काम करता जा रहा है और जैसा आप लोग का दिमाग है और आप लोग के हाथ में मोबाइल रहता है, वो आप लोग को बिल्कुल बर्बाद करके रख देगा। मैं कह रहा हूं ये चीज संभाल लेना अपनी, अगर नहीं संभाल पाओगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो जहां पर जाकर जो देखना है उसी को खोलकर पर्टिकुलर चैनल को वो चीज देखकर तुरंत बंद करके मोबाइल को फेंक देना है, वरना बहुत ही ज्यादा दिक्कत में आप लोग आते हुए नजर आओगे। ये चीज आप लोग नहीं समझ में आ रहा है तो खुद फील करके देख लेना। और सबसे खतरनाक चीज तो यहां पर ये, शॉर्ट्स अगर देखना स्टार्ट कर दोगे दो घंटे देखकर निकल जाओगे। दो घंटे में से किसी दो शॉर्ट्स के बारे में मैं आप लोगों से पूछूं ना तो आप लोग जल्दी से उसको बता नहीं पाओगे। ये इतना short span of basically mind time होता जा रहा है कि इंसान को ये समझ में नहीं आता है कि दो घंटे वो क्या कर रहा था। आप लोग ये देखो, आप लोग दो घंटे की कोई, जैसे मान लीजिए ये वीडियो मैंने डाल दी, दो घंटे की अगर ये वीडियो देखकर जाओगे ना तो आप लोगों को पता रहेगा आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा है इस दो घंटे में। अलग अलग न्यूज आप लोगों से डिस्कस की जाएंगी, सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर उन दो घंटे में आप लोग शॉर्ट्स चटका के देखना, आप लोग उसमें से दो मिनट भी याद करके दिखा देना तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। नहीं याद रहने वाला है, नहीं अगर यकीन आ रहा है तो एक ए फोर साइज की सीट ले लो और उस पर लिखकर देखना कि इनमें से कितनी देखी है और कितनी आप लोगों को याद है, और फिर मुझे बताना आकर कि हाँ सर इतनी तो याद हम लोग को रह गई है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि देखनी बंद कर दो, देखनी भी है तो एक दो कोई काम की देख के बंद कर दो, उनको स्क्रॉल मत करते रहो। ये सबसे ज्यादा खतरनाक चीज आप लोगों के लिए है आज की डेट में। और हर जगह चीजें देखने को मिलेगी, इंस्टाग्राम पे चले जाओ, यहां पर चले जाओ, एक तरीके से वो टिकटॉक था, खैर वो बंद हो गया। तो ये चीजें आप लोग समझ सकते हैं। तो आप लोग अपने हिसाब से इसको चलाओ, ना कि ये आप लोगों को चलाए, वरना गड़बड़ होती है आप लोगों को नजर आएगी और फिर बोलोगे ये क्या हो गया यार। तो ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है, ठीक है। तो अपना बैलेंस बनाकर चलना है। तो बताओ आज का टारगेट आप लोगों का कितना कंप्लीट आप लोग करने वाले हो, कमेंट बॉक्स में बताना। और पांच में से कितने नंबर आप लोग के आने वाले हैं ये भी बताना। और एक और, आज आप लोगों के टेस्ट होंगे यहां पर, जो कि आप लोगों के नॉर्मली टेस्ट होते हैं संडे के अंदर में। तो टेस्ट सीरीज जो है अपनी लाइफ का आप लोग पार्ट बना लीजिए, क्योंकि नवंबर आ चुका है। अगर अभी भी आप लोग प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो फिर आप लोगों को दिक्कत देखने को मिलेगी।
क्वेश्चन प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो अगर आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, खासकर या फिर स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम आ गया है, यहां से आप लोगों को पीछे नहीं हटना है, ठीक है। टेस्ट सीरीज में सबसे पहले कोशिश करो कि जो भी आप लोग पढ़ रहे हो उनकी भी प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो और पुराने पीवाईक्यूज आप लोग यहां पर देखो, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रखना है यहां पर, क्योंकि अब अब अगर आप लोग टेस्ट सीरीज को इग्नोर कर रहे हो यहां से तो आप लोगों को गड़बड़ देखने को मिलेगी। पर इसका मतलब ये नहीं कि आंसर राइटिंग आप लोगों को बंद कर देनी है, आंसर राइटिंग भी लेकर सुन लिए। मेरा कहने का मतलब है कि ये माना जाता है कि दीपावली के बाद में आप लोगों को बैलेंस करना स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। मैंने बोला था कि आप लोगों की अगले महीने से अब आप लोग यहाँ पर एक आप लोग को बेसिकली फुल टेस्ट भी देखने को मिलेगा जो कि फ्री में होगा। पेड वाले तो आप लोग को पता है सारे चल रहे हैं, यूपीएससी के, सीडीएस के या फिर जो जो भी टेस्ट चल रहे हैं वहां पर वीकली वाले भी। पर लेकिन अब फ्री टेस्ट मैंने आप लोगों से प्रोमिस किया था तो फ्री टेस्ट भी आप लोगों को देखने को मिला करेगा। उसका टाइम बता देंगे बेसिकली, ठीक है। दिसंबर से मैंने बोला था तो दिसंबर से जो फर्स्ट वीक होगा दिसंबर का, तब से आप लोगों को यहां पर वो प्रोवाइड कराना स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उसमें सारी चीजें अच्छे से कवर करेंगे और मैं चाहता हूं कि आप लोग उसमें पार्टिसिपेट करो अच्छे से, ताकि आप लोग सही लेवल पर चीजों को लेकर चल सको, ठीक है। बाकी आप लोगों को एक याद चीज रखनी है, जो भी चीज पढ़ लो उसको रिविजन करते हुए जरूर चलना है, क्योंकि अब चीजों को थोड़ा सा रिवाइज करने वाला जो टाइम है उसको इंक्रीज करना स्टार्ट कर देना हल्का हल्का सा यहां से, ठीक है। पढ़ते भी रहना, नई चीजें भी करते रहना, पर लेकिन रिवीजन वाले टाइम को भी थोड़ा सा आप लोगों को टाइम देना स्टार्ट कर देना, ठीक है। ये सारी चीजें और एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, वहां पर आप लोगों को सारी चीजें मिल जाती हैं। बहुत ही सारे एक तरीके सीरियस बच्चों का एक ग्रुप यहां पर जुड़ गया, अच्छी बात यहां पर ये, तो इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> एनसीईआरटी की क्लास जो है वो मैंने आप लोगों को बताई थी, तो एनसीईआरटी की क्लास आप लोग की स्टार्ट होने वाली है अभी दिसंबर के अंदर में, उसके लिए भी आप लोग बेसिकली तैयार रहना चीजों को लेकर अच्छे से, ठीक है। तो ये सारी चीजें अपनी बेस बनाकर चीजों को अच्छे से लेकर चलते हैं, ओके। अब यहां पर जो कॉन्स्टिट्यूशन डे है 26 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, नेशनल लॉ डे भी आप लोग बेसिकली इसको बोलते हो, संविधान दिवस भी आप लोग यहां पर बोलते हो। आखिर इसके पीछे रीजन क्या है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारे देश के अंदर में टोटल मिलाकर कितने आर्टिकल, 16 आर्टिकल ऐसे थे जिनको इंप्लीमेंट किया गया था। तो सबसे पहले तो आप लोग यहां पर यह याद रखना कि हमारे देश के अंदर में जो हम लोगों ने संविधान हम लोग लेकर आए हैं ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के थ्रू यहां पर बनाया गया है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा और आप लोगों से जानना चाहूंगा कि क्या आप लोगों को इसके बारे में पता है। जी जिसने एप्लीकेशन पर क्लासेस देख रखी है वो एटलीस्ट आंसर जरूर देना, ठीक है। आप लोगों को यह बताना है कि हमारे देश के अंदर में जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी कि संविधान सभा जो बनाई गई थी वो सबसे पहले अनऑफिशियल तरीके से किसने उसकी मांग की थी कि संविधान सभा जो है वो हमारे देश के अंदर में होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों का यहां पर यह है कि ऑफिशियल तरीके से किसने मांग की थी कि हमारे पास में संविधान सभा होनी चाहिए। एक तो अनऑफिशियल हो गया, अनऑफिशियल कैसे होता है कि हाँ किसी ने बोल दिया कि यार ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है। दूसरा है अनऑफिशियल, मतलब ऑफिशियल हो गया कि मतलब पर्टिकुलर, जैसे नहीं आप लोग बोलते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया, ठीक है, या फिर न्यूज़पेपर में आ गया तो न्यूज़पेपर में अनऑफिशियल हो गया। तो ये आप लोग यहां पर याद रखना। तो ऑफिशियल अनऑफिशियल में ये डिफरेंस आप लोगों को यहां पर पता होना चाहिए, ठीक है।
तो ऑफिशियल तरीके से तो मैक्सिमम आप लोग याद रख लेते हैं। अभी यहां पर एक स्टेट पीसेस के अंदर में पूछा गया था अनऑफिशियल तरीके से, तो याद रखना ऑफिशियल तरीके से आप लोग याद रखते हैं एम एन रॉय साहब के द्वारा, जो कि 1934 में ऑफिशियल तरीके से यहां पर बोला गया था कि हमको अपना संविधान खुद से बनाना है। पर लेकिन अनऑफिशियल तरीके से एक दो बच्चे का आंसर आया <laughs> एग्जैक्टली, और अनऑफिशियल तरीके से शायद ही मुझे लगता है कोई ढंग से बता पा रहा है, नहीं एग्जैक्टली। अनऑफिशियल तरीके से याद रखना बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा यहां पर यह बात की गई थी। बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा स्वराज बिल लेकर आया गया था, स्वराज नाम का एक बिल लेकर आया गया था, और यह बात की जा रही है अट्ठानवे सौ सॉरी अट्ठारह सौ पिचानवे की, ठीक है। तो यहां पर अट्ठारह सौ पिचानवे, एटीन नाइंटी फाइव में ये याद रखना आप लोग यहां पर इसको अनऑफिशियल तरीके से सबसे पहले स्वराज बिल के अंदर में मांग की गई थी कि ऐसा कुछ हल्का फुल्का होना चाहिए, तो बाल गंगाधर तिलक जी का नाम आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो ये याद रखना है यहां पर, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ में यहां पर हमारे देश का संविधान जो है वो हमारे ही द्वारा प्रिपेयर करना चाहिए, ये महात्मा गांधी जी के द्वारा बोला गया था कि हम अपना संविधान जो है वो अपने आप बनाएंगे, और ये बोला गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा 1922 में। क्यों? क्योंकि उससे पहले जलियांवाला कांड हो चुका था हमारे देश के अंदर में, तो जो थोड़ा बहुत ट्रस्ट था यहां पर अंग्रेजों को लेकर महात्मा गांधी जी का, वो ट्रस्ट जो था वो यहां से ब्रेक हो गया था, तो इसलिए उन्होंने बोला कि हम लोग अपना संविधान अपने आप बनाएंगे। जबकि 1919 में ब्रिटेन के द्वारा यह बोला गया था कि ये काम हम ही कर देते हैं यार, हम अब ऑलरेडी अपनी चीजें लेकर चल रहे हैं, तो हमारे पास में एक्सपीरियंस है, तो ये काम हम भी अच्छे से कर लेंगे। पर इंडिया ने बोला कि तुमसे तो कम से कम ये काम नहीं करवाना है। तो ये चीज आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो हम लोगों ने अपना संविधान अपने आप बनाना स्टार्ट किया, तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। अब मैं आप लोगों से बात करूंगा ऑफिशियल तरीके से चीजें कैसे बढ़ी जब हमारा संविधान बना। सबसे पहले 1934 में आप लोग याद रखना, 1934 में यहां पर बात की गई थी किसके द्वारा, ये बात की गई थी एम एन रॉय के द्वारा 1934 में कि हम अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अपने आप बनाएंगे और उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाकर हम लोग अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान अपने आप बनाएंगे, ये ऑफिशियली मांग की गई। फिर इसके द्वारा जो दूसरी आप लोगों को इंपॉर्टेंट मांग देखने को मिलती है वो है 1934 रांची, रांची में सेशन हुआ था और ये स्टेट पीसेस के अंदर में क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था। स्वराज जो पार्टी है उसने यहां पर बोला था कि हमारी खुद की यहां पर बेसिकली एक तरीके से हमारी खुद का वो होना चाहिए, हमारा खुद का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए जो हमारा बनाएगा। आप लोगों से क्वेश्चन ये पूछा था कांग्रेस पार्टी ने कब मांग की, क्योंकि सारा एक तरीके से रेस्पॉन्सिबिलिटी तो कांग्रेस के पास में थी। कांग्रेस ने जो यहां पर मांग की थी वो की थी सबसे पहले 1935 में, ठीक है। कांग्रेस जो यहां पर वर्किंग कमेटी है उसने बोला था कि हां हमारा खुद का एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए। फिर इसके बाद में चलकर जो यहां पर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा बोला गया था, यहां पर उनके द्वारा बोला गया था कि हमारे देश के अंदर में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी होना चाहिए और वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऐसी हो जो कि एडल्ट फ्रेंचाइज के ऊपर में काम करें, यानी कि हमारे देश के नवयुवक जो हैं खुद उसको चूज करें उसके अंदर में पार्टिसिपेट करके। पर लेकिन ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं था, यहां पर यह ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला, इसलिए हमारे संविधान निर्माताओं ने देश का संविधान बनाते ही आर्टिकल 326 याद है ना, जिसमें आप लोगों को वोटिंग का राइट मिलता है, तो सबको वोटिंग का राइट दे दिया 21 साल तक के लोगों के लिए। ये यहां पर हमारे देश के अंदर में आप लोगों को देखने को मिला, ठीक है। और ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो आप आज के में प्यारा सा संविधान आप लोगों को दिखाई देता है, इतनी जद्दोजहद करने के बाद में ये आगे चलकर इसको एक्सेप्ट किया गया कि हाँ चलो ठीक है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना लो। तो याद रखना ये 1940 में अगस्त के महीने में अगस्त ऑफर आया था, उसने एक्सेप्ट किया कि हाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ठीक है बना लो, अपना संविधान बना लो। ये 1940। फिर 1942 में यहां पर क्रिप्स मिशन आया था, उसने बोला था ठीक है एक्सेप्ट करते हैं, पर लेकिन एक बार जो वर्ल्ड वॉर चल रही है, यानी कि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, उसको खत्म हो जाने दो। तो याद रखना 1939 से लेके ये आप लोगों को 1945 तक जो सेकंड वर्ल्ड वॉर देखने को मिलता था, इसमें बोला गया, इसीलिए गांधी जी ने एक शब्द इस्तेमाल किया था उसके लिए, वो शब्द क्या है बताइए जरा। गांधी जी ने उसको बोला था पोस्ट डेटेड चेक, यानी कि ये भाई साहब नहीं चाहिए हमको तुम्हारा कि वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, इसकी क्या गारंटी है कि तुम मान लोगे, क्योंकि अंग्रेज जो हैं वो ऐसी हरकतें कर चुके थे। तो ये यहां तक चीजें आप लोगों को पता है, सारी बातें, ये बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं जो डायरेक्ट आप लोगों से पूछी जाती है। जो संविधान आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिलता है, संविधान बन गया, मजा आ गया, संविधान आ गया, पर इसके पीछे कितनी जद्दोजहद लगी है वो जद्दोजहद मैं आप लोगों को पढ़ाना चाह रहा हूं, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, भले ही आज न्यूज़पेपर ने ना पब्लिश किया हो, पर मैं कमी फील नहीं होने दूंगा आप लोगों को, ठीक है। फिर यहां पर हमारे देश के अंदर में जो सबसे इंपॉर्टेंट जो इंसिडेंट हुआ यहां पर, उसको प्रॉपर एक्सेप्ट कर लिया और वो एक्सेप्ट किया गया कैबिनेट मिशन के द्वारा, कैबिनेट मिशन के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया। और दो चीजों के ऊपर फोकस किया यहां पर कि एक तो उस टाइम पर इंटरिम गवर्नमेंट बन गई, ठीक है, तो यहां पर इंटरिम गवर्नमेंट बन गई एक तो उस टाइम पर, और दूसरा यहां पर हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आ गई। ये दो इंपॉर्टेंट प्रोविजन आप लोग यहां पर याद रखिएगा, जिसको लेकर हम लोगों ने अपना संविधान बनाना फिर आगे स्टार्ट किया कि हाँ हम लोग अपना संविधान बनाएंगे, ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आप लोगों को एक तरीके से बोल सकते हैं एक मल्टी पार्टी सिस्टम आप लोगों को देखने को मिला था। कोई आप लोगों को बोलने लगे कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, तो ऐसा नहीं है, मल्टी पार्टी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी जिसने हमारा संविधान यहां पर बताया, हमारा संविधान यहां पर बनाया। और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताऊं, यहां पर पॉपुलेशन के बेस पर यहां पर लोगों को लाया गया था, यानी कि पर मिलियन, यानी कि हर दस, हर दस लाख पॉपुलेशन पर एक इंसान को यहां पर रखा गया था। ये आप लोग याद रखना, ये पॉपुलेशन के बेस पर इसके अंदर में यहां पर लोगों को रखा गया था। कोई आप लोगों से पूछने लगे कि नहीं पॉपुलेशन के बेस पे नहीं था, ये तो रिलीजन के बेस पे था, नहीं था। कोई आप लोगों से पूछने लगे कास्ट के बेस पे था, नहीं था। कोई आप लोगों से पूछने लगे लैंग्वेज के बेस पे था, नहीं था। पॉपुलेशन के बेस पे था। और यही पॉपुलेशन बेस आज की डेट में जब हम अपनी खुद की, आज की जब हम अपनी खुद की कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाते हैं, ये भी पॉपुलेशन के बेस पर बनाते हैं। आप लोगों को याद होगा डीलिमिटेशन कमीशन के थ्रू जो हम लोग कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाते हैं वो भी पॉपुलेशन के बेस पर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है। इसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज है, ये तो हम लोगों ने पॉपुलेशन के बेस पर किया, पर लेकिन कम्युनिटी अलग अलग डिवाइड हो रखी थी यहां पर। आप लोगों को पता है कि हमारे देश में डिवाइड एंड रूल वाला खेल खेला गया था अंग्रेजों के द्वारा, तो वो जो डिवाइड एंड रूल वाला खेल था उसके बारे में आप लोग याद रखना। उसमें यहां पर एक तो जनरल कैटेगरी हुआ करती थी, जनरल कैटेगरी में आप लोगों को यहां पर हिंदू, ईसाई, एस सी, एस टी, ये कई सारे आप लोगों को कम्युनिटी देखने को मिलेगी। एक यहां पर मुस्लिम कम्युनिटी हुआ करती थी जिनको अलग से उन्होंने आप लोगों को पता है 1909 में यहां पर मुस्लिम कम्युनिटी को बहका लिया था, उस टाइम पर यहां पर चीजें देखने को मिली। और आगे चलकर सिख कम्युनिटी को भी यहां पर सेपरेट इलेक्ट्रोल दे दिया। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यहां पर यह था, जो कि सबसे खतरनाक चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, कि यहां पर जनरल कम्युनिटी के लोगों को चूज करने के लिए जो वोट डाल, जो मतलब पार्टिसिपेट किया जाएगा वो जनरल कम्युनिटी के ही लोग करेंगे। मुस्लिम कम्युनिटी के लिए जो पार्टिसिपेशन रहेगा वो मुस्लिम कम्युनिटी के लिए करेंगे, और यहां पर ये पर्टिकुलर सिख कम्युनिटी के लिए सिख कम्युनिटी के लिए करेंगे। उदाहरण के तौर पर समझाता हूं आसान शब्दों में, आप लोग समझ पाओगे। 33% रिजर्वेशन महिलाओं को हम लोगों ने दिया है रिसेंटली। अभी अगर कल को कोई महिला खड़ी होती है इलेक्शन के अंदर में, हम लोग ये बोलने लगे इस महिला को वोट ओनली महिला ही देंगी, कोई मेल कैंडिडेट यहां पर इसको वोट नहीं देगा, तो इस तरीके का फंडा यहां पर देखने को मिलता है। तो ये क्लियर डिवीजन हो जाता है। अभी फिलहाल क्या है, अगर कोई भी खड़ा हो जाए तो सब जाकर वोट डालेंगे उसको, मेल भी डालेगा फीमेल भी डालेगा। तो ये चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये आप लोगों से कई बार पूछ लिया जाता है, जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। और बहुत ही बेसिक से छोटे-छोटे क्वेश्चन आप लोग यहां पर बन जाते हैं, तो इसलिए मैं आप लोग कह रहा हूं इसको आप लोग ध्यान रखते हुए चलिएगा, कल को कल को चलकर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट इसको देखने को न मिले। अब कुछ और इंटरेस्टिंग बातें जो आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। हमारे देश के अंदर में एक ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन लेकर आया गया था, ठीक है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन। ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से इतने क्वेश्चन बनते हैं जिसकी कुछ हद नहीं है, पर आज के बाद में कोई क्वेश्चन आप लोगों का छूटेगा नहीं ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के बारे में, ठीक है। फिर से मैं कह रहा हूं जो ऑलरेडी क्लास ले चुके हैं उनसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि वो आंसर देते हुए चलेगा। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है वो कौन सी मीटिंग के अंदर में एक्सेप्ट किया गया था, ये आप लोगों को बताना है। याद रखना ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है यहां पर वो आप लोगों को डेट तो याद रहती है कि तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर यहां पर 1946 में ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है वो यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। एक तो होता है इंट्रोडक्शन करना कि हाँ भाई साहब ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन आ गया, और दूसरा होता है एक्सेप्ट करना, ठीक है। तो यहां पर इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस किया गया था तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर 1946 में, पर लेकिन एक्सेप्ट कब किया गया था ये आप लोग बताइए, ठीक है। एक्सेप्ट कब किया गया था ये मैं आप लोगों से जानना चाह रहा हूं। एक्सेप्ट किया गया था बाईस जनवरी, 22 जनवरी 1947 में इसको एक्सेप्ट किया गया था। तो ये चीज आप लोग याद रखना। 13 दिसंबर को इंट्रोड्यूस किया गया था, किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा यहां पर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। अब इतनी सारी बातें तो आप लोग सब जानते हैं, पर लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि 13 दिसंबर वाला जो यहां पर ये पर्टिकुलर जो ये था, ये कौन से नंबर की मीटिंग थी? एग्जैक्टली <laughs> आप लोग याद रखना, नौ नौ दिसंबर को पहली मीटिंग हुई, 10 दिसंबर को दूसरी मीटिंग हुई, 11 दिसंबर को तीसरी हुई, 12 दिसंबर को चौथी और 13 दिसंबर को पांचवी मीटिंग हुई यहां पर। जब पांचवी मीटिंग हुई थी यहां पर 13 दिसंबर को यहां पर, तो वो पांचवी मीटिंग में यहां पर बेसिकली एक्सेप्ट किया गया था ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन। और इसी ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन में से हमारा निकल कर आता है प्रियम्बल, जिसको आप लोग प्रस्तावना बोलते हैं।
उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। इंपॉर्टेंट बात है वो आप लोग यहां पर ध्यान रखना। ध्यान क्या रखना है यहां पर कि ये पांचवें नंबर की मीटिंग थी, ना कि कई बार तीसरे नंबर की मीटिंग आप लोग बोलते हो। पांचवें नंबर की मीटिंग थी ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन, जिसमें ये चीजें आप लोगों को देखने को मिली कि हमारे इंप्लीमेंट किया गया। और इसी इसी, इसी में से प्रस्तावना जिसको आप लोग प्रारूप बोलते हो वो लेकर आए। पर यहां पर एक बात क्वेश्चन मार्क लगा देती है, प्रस्तावना 26 नवंबर को हमारे देश में इंप्लीमेंट नहीं किया गया था। प्रस्तावना को भी बाद में चलकर इंप्लीमेंट किया गया था 26 जनवरी को, ठीक है। यानी कि आ तो गई थी पर लेकिन एक्सेप्ट जो किया गया वो 26 जनवरी को देखने को मिलेगा। ऐसे ही जैसे यहां पर इंट्रोड्यूस तो कर दिया गया था 13 दिसंबर को, पर 22 जो जनवरी है बेसिकली वहां पर आप लोगों को जाकर देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में यहां पर इसको एक्सेप्ट किया गया था, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं यहां पर, और इनसे फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन आप लोगों से पूछे आते हैं और आप लोगों को लगता है ये क्वेश्चन कहां से आ गए, ठीक है। आप लोगों को इसके बारे में थोड़ी थोड़ी याद रखिएगा। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है यहां पर भीमराव अंबेडकर जी के बारे में, जो कई बार पूछे जा चुके हैं पास्ट में एग्जाम में। भीमराव अंबेडकर साहब जो हैं वो जो ड्राफ्टिंग कमेटी थे उसके चेयरमैन थे, ये तो आप लोगों को सबको पता है, पर लेकिन शायद ये किसी को नहीं पता होगा कि जब स्टार्टिंग में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में भीमराव अंबेडकर साहब जो हैं वो चुनकर आए थे यहां पर, वो कहां से चुनकर आए थे? वो ईस्ट पाकिस्तान से चुनकर आए थे, जिसको उस टाइम पर आज के डेट में पाकिस्तान डिवाइड हो गया, ईस्ट पाकिस्तान से चुनकर आए थे। तो जैसे यहां पर पाकिस्तान का डिवीजन हो गया, तब तो बंगाल वाला रीजन था वो, पर लेकिन फिर बाद में चलकर ईस्ट पाकिस्तान बन गया, तो वहां से हम लोगों को उसको छोड़ना पड़ गया। <clears throat> स्टेट पीसीएस में एक क्वेश्चन पूछा गया, उसके बाद में कौन सी सीट से भीमराव अंबेडकर साहब जो हैं वो उनको लेकर आया गया, तो याद रखना उसके बाद में पूना सीट से उनको लेकर आया गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ लिया। नॉर्मली आप लोग ऊपर ऊपर से पढ़ के निकल जाते हो, तो ये अंदर से चीजें जब इस तरीके से निकल कर आती हैं फिर आप लोगों को लगता है यार ये क्या हो गया, इसके बारे में तो हम लोगों ने कुछ पढ़ा ही नहीं था। तो ये मैं आप लोगों को अंदर की चीजें बता रहा हूं जो आप लोग यहां पर याद रखना। इसी के साथ में मैंने आप लोगों को बताया था इस तरीके से हमारी फिर ड्राफ्टिंग कमेटी जिसके अंदर में टोटल मिलाकर 7 लोग थे, ठीक है। तो 7 लोग थे, तो यहां पर इनके द्वारा हमारा संविधान जो है वो ड्राफ्ट जो है वो तैयार किया गया। वो जैसे ही ड्राफ्ट तैयार होता है तो फिर यहां पर उसको देखा जाता है। तो फर्स्ट लुक जो है वो ड्राफ्ट का, ये याद रखना, ये यहां पर इसके बारे में भी कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर में जो फर्स्ट प्रारूप आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है, तो इसको प्रेजेंट किया गया था यहां पर, तो ये याद रखना बी एन राव साहब के द्वारा, ठीक है। फिर इसको अच्छे से इसके ऊपर डिबेट डिस्कशन होता है और फिर आगे चीजें निकल कर आती हैं। तो ये बहुत ही बेसिक बेसिक सी चीजें पूछी जाती हैं। तो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। अब जो इंटरेस्टिंग चीज बताने जा रहा हूं उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। यहां से कई बार आप लोग ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर आप लोग बोलोगे सर इसका इसका पता नहीं था। बहुत ही बेसिक सी बातें बताता हुआ चलूंगा, एक एक चीज बस सुनते हुए चलिएगा आप लोग। यहां पर हमारे देश के अंदर में आप लोगों से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, जैसे कमिटीज होती है, मैंने बताया ना अभी यहां पर कमिटीज आप लोगों को देखने को मिलती हैं, तो उन कमिटीज के बारे में मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं। कमिटीज में जब आप लोग देखोगे यहां पर वो कमेटी याद रखना, उस कमेटी के अंदर में कई सारी कमेटी आप लोगों को देखने को मिलती है, पर एटलीस्ट आप लोगों को जो याद रखनी है, एक तरीके की आप लोगों को याद रखनी है, वो है फ्लैग कमेटी के बारे में। क्वेश्चन पूछा गया स्टेट पीसीएस के अंदर में, ठीक है, तो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं यहां पर फ्लैग कमेटी के बारे में आप लोगों को याद रखना है, जिसको झंडा समिति भी बोलते हैं। तो दो फ्लैग कमेटी बनाई गई थी हमारे देश के अंदर में। जो पहली बनाई गई थी वो तो 1931 में आप लोगों को देखने को मिलती थी, उस फ्लैग कमेटी को बनाया गया था सरदार पटेल जी की अध्यक्षता में, ठीक है। तो ये फ्लैग कमेटी तो लोग नॉर्मली यहां पर इसको भूल जाते हैं। जो फ्लैग कमेटी बाद में बनाई गई वो आप लोग याद रख लेते हैं, वो बनाई गई थी 1947 में, और उसको किसके अध्यक्षता में बनाया गया था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की अध्यक्षता में उसको बनाया गया था। ये क्वेश्चन बेसिकली मैं आप लोगों से बताना चाह रहा था। नॉर्मल सारी कमेटी आप लोग देख लेते हो, जेबी कृपलानी मुझे पता था जेबी कृपलानी बोलोगे, जेबी कृपलानी साहब नहीं है, ये याद रखना यहां पर, क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोग अक्सर गलत करते हो, ठीक है। ये कई जगह आप लोगों को देखने को मिलता है। सही क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बता रहा हूं, ये आप लोगों को यहां पर याद रखना है, जिसके बारे में अक्सर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है, ठीक है। अभी मैं आप लोगों से संविधान के बारे में बात करूंगा। अब थोड़ी सी कुछ कुछ बातें मैं आप लोगों को यहां पर बता दूं जो कि आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। जैसे प्रियम्बल जो है, प्रियम्बल के बारे में कुछ बेसिक बातें बताऊंगा, ध्यान से सुनते हुए चलिएगा। ये यूपीएससी ने खुद क्वेश्चन पूछा, आप लोगों को याद होगा, एसएसडीआर, ठीक है। ये तो मैंने कल ही एप्लीकेशन के ऊपर में क्लास ली है, तो ये तो भूलोगे नहीं, कम से कम इसका आंसर सब देते हुए चलना। इसमें आप लोगों को टोटल मिलाकर पांच शब्द देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो पांच शब्द देखने को मिलते हैं, फ्लैग कमेटी क्या है, यानी कि फ्लैग कैसा होना चाहिए, झंडा कैसा होना चाहिए, वो डिसाइड करने के लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पर ये आप लोगों को ट्रिपल एस जो आप लोगों को देखने को मिलता है, ट्रिपल एस में कौन कौन सा एस यहां पर क्या क्या है, ये यूपीएससी ने प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा था, आप लोगों को याद होगा रिसेंटली अभी, अगर पुराने पीवाईक्यूज आप लोगों ने देखे हैं। ट्रिपल एस में आप लोगों को यहां पर क्या देखने को मिलता है, इसमें आप लोगों को देखने को मिलता है सोवरन, यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है सोशलिस्ट, यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है सेक्युलर, और यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है डेमोक्रेटिक, और यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है रिपब्लिक। तो यहां पर ये तीन एस हो जाते हैं, और इन तीन एस को कई बार ये आ जाता है कि डिक्शनरीकल ऑर्डर में लगाइए इनको, डिक्रीजिंग या फिर इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो ये आप लोग यहां पर याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जो जो डिक्शनरीकल ऑर्डर में लगाने की बात आती है, तो सबसे पहले डिक्शनरी में क्या आएगा, वो आएगा सेक्युलर, ठीक है, एस ई, ठीक है ना। इसी के साथ में फिर यहां पर आएगा सोशलिस्ट, और फिर आएगा यहां पर सोवरन। तो डिक्शनरी में अपोजिट साइड में आप लोग जाना, यूपीएससी का एक क्वेश्चन आप लोगों का तैयार हो गया, ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बाद में याद रख लेना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब, तो डी आर से यहां पर डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक आप लोग यहां पर याद रखना, ठीक है। डेमोक्रेटिक क्या होता है, वो तो एक लोकतंत्र होता है कि हमारे द्वारा चुने गए नुमाइंदे हमको रिप्रेजेंट करेंगे। पर लेकिन रिपब्लिक का क्या मतलब होता है, राजा का बेटा अब राजा नहीं बनेगा, जो मेरिट वाला है वही राजा बनेगा, ये आप लोग यहां पर बोल सकते हो। इलेक्टेड प्रेसिडेंट है हमारे, हमारे सर पर कोई ऐसा इंसान नहीं बैठा है जैसे यूके में आप लोगों को देखने को मिलता है, उनके सर पर उनके जो है राजा बैठे रहते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर हमारे संविधान का आइडिया कहां से लिया हम लोगों ने, सॉरी प्रियम्बल का आइडिया कहां से लिया, तो प्रियम्बल का आइडिया हम लोगों ने लिया किस देश से, हम लोगों ने लिया यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से, यूएसए का, ये सबको पता रहता है। पर लेकिन क्वेश्चन ये है कि जो लैंग्वेज बेस यूज किया गया है उस पर्टिकुलर प्रियम्बल के अंदर में, वो लैंग्वेज बेस किस कंट्री से हम लोगों ने लिया है, ये किसी को नहीं पता रहता है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है, ये किससे लिया गया है, यहां पर ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। ये क्वेश्चन आप लोगों को नहीं पता रहेगा नॉर्मली, ये तो रट लेते हैं, याद कर लेते हैं कि हाँ ठीक है किससे लिया, यूएसए से लिया है। पर लेकिन जो लैंग्वेज का बेस है, कैसी लैंग्वेज होनी चाहिए, वो लैंग्वेज हम लोगों ने कहां से ली है, वो लैंग्वेज हम लोगों ने ली है ऑस्ट्रेलिया से।
ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है और ये पूछा जाता नहीं, मतलब पूछा गया है, इसलिए मैं आप लोगों को यहां पर बता रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर ये याद रखिएगा। एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को और बताता हूं, जैसे मैंने आप लोगों से बात की थी पहले भी, आप लोगों को कई बार ये छोटी छोटी चीजें बता रखी हैं। फ्रीडम जो होता है, जिसको आप लोग स्वतंत्रता बोलते हो, वो स्वतंत्रता जो होती है पांच तरीके की आप लोगों को देखने को मिलती है प्रियम्बल के अंदर में। आप में से कौन कौन बताएगा प्रियम्बल के अंदर में कौन कौन सी तरीके की स्वतंत्रता देखने को मिलती है, यानी कि फ्रीडम कौन कौन सी देखने को मिलती है प्रियम्बल के अंदर में? आप लोग लिखो, मैं जानना चाह रहा हूं कौन कौन बताएगा यहां पर कौन कौन सी स्वतंत्रता होती है। नॉर्मली अगर आप लोग देखोगे यहां पर जो प्रियम्बल के अंदर में पांच तरीके की फ्रीडम हम लोग को बताई गई है, पर लेकिन एक आर्टिकल 19 आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है, उसके अंदर में जो फ्रीडम है उसके अंदर में आर्टिकल 19 के अंदर में हमारी छह तरीके की फ्रीडम आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इंटरव्यू में यहां पर क्वेश्चन पूछा गया एक बच्चे से, ठीक है, यहां पर इंटरव्यू क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता रहा हूं क्योंकि जब भी कोई सिलेक्टेड होता है, जैसे मैं बात करता रहता हूं तो मुझे कई सारी चीजें पता चलती रहती हैं, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर याद रखना, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से इंटरव्यू के अंदर में पूछा गया कि हमारे प्रियम्बल में कितने नंबर की फ्रीडम होती है, कि पांच नंबर की। अच्छा ठीक है, ये बताओ कि फिर हमारा जो बेसिकली आर्टिकल 19 है उसमें कितने तरीके की फ्रीडम देखने को मिलती है। तो thought, expression, belief, faith and worship, ये आप लोग याद रखना, पांच तरीके की फ्रीडम आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है प्रियम्बल के अंदर में, ठीक है। याद रखने के लिए कैसे कर सकते हैं, जैसे मैंने क्लास के अंदर ही बताया था, याद रखने के लिए इसे ऐसे करना कि मान लीजिए आप लोगों को कोई थॉट आया, आप लोगों को कोई विचार आया, ठीक है, विचार आया किसी रिलीजन के बारे में, आप लोगों को मान लीजिए कोई विचार आ गया, तो थॉट आ गया आप लोगों के मन में, तो उसको लेकर जब आप लोग आगे चलोगे तो इस थॉट को, तो फिर आप लोग उसके ऊपर ट्रस्ट करना स्टार्ट कर देते हो, किसी को बताओगे कि हाँ ये एक तरीके से आप लोगों ने उसको अभिव्यक्त किया, किसी को बताया विचार को, फिर आप लोगों ने विश्वास कर लिया कि यार ये एक धर्म है, उसको आप लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया और उसकी उपासना, उसकी वर्शिप करने लग गए आप लोग। तो इस तरीके से उसको याद कर लेना, ये डायरेक्ट पूछा जाता है। तो पांच तरीके की फ्रीडम आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। थॉट, कोई विचार आया, आप लोगों ने उसको एक्सप्रेस किया, आप लोगों ने उसके ऊपर बिलीफ किया, बिलीफ करके आप लोग बोले यार ये फेथ है, ये एक धर्म है, मैं इसकी पूजा करूंगा, मैं इसकी अर्चना करूंगा, यानी कि वर्शिप करूंगा, यानी कि उपासना करूंगा या करूंगी। तो इस तरीके से आप लोग याद रख लेना। तो यहां पर विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना, thought, expression, belief, faith and worship, ये पॉइंट आप लोग यहां पर याद रखना, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इंटरव्यू में डायरेक्ट पूछा गया जब मैं बात कर रहा था, तो इस क्वेश्चन के बारे में पता चला तो मैंने कहा ठीक है बच्चों को जरूर बताएंगे। और बाकी आर्टिकल 19 में क्या है, मुझे शायद लगता नहीं उसको बताने की जरूरत है, वो मैं आप लोग कितनी बार बता चुका हूं, या फिर आर्टिकल 19 में बताने की जरूरत है कौन कौन सी फ्रीडम आप लोगों को देखने को मिलती है, आप लोग खुद बता दीजिए, आप में से मैक्सिमम तो बता ही देंगे आर्टिकल 19 के अंदर में, ठीक है। ये एक बार देख लेना, यहां पर आर्टिकल 19 के अंदर में आप लोगों को सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। उसमें क्या है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन की है, इसी के साथ में कहीं असेंबली आप लोग कर सकते हैं, एसोसिएशन आप लोग यूनियन बना सकते हैं, कहीं भी टेरिटरी में घूम सकते हैं, कहीं भी जाकर रह सकते हैं। और ये लास्ट वाला तो मैंने बहुत ही अच्छे से आप लोगों से डिस्कस किया था, कहीं पर जाकर कोई भी काम, कोई भी प्रोफेशन, कोई भी ट्रेड, कोई भी बिजनेस कर सकते हैं। जब हरियाणा के रिजर्वेशन वाला मैंने पढ़ाया था तो ये वाला कहीं ना कहीं आप लोगों को हैम्पर होता हुआ नजर आ रहा था। तो ये चीजें आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन की फॉर्म में इंटरव्यू के अंदर में इस तरीके से पूछी जाती है। तो ये चीजें आप लोग यहां पर याद रखना, बहुत ही बेसिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
न्याय तीन तरीके के आप लोगों को देखने को मिलते हैं। जस्टिस, जस्टिस कौन कौन से हैं? तीन तरीके के हमारे प्रियम्बल के अंदर में, एक है सोशल, एक है इकोनॉमिक और दूसरा तीसरा है पॉलिटिकल। ये सारा का सारा जस्टिस सिस्टम जो है हम लोगों ने किससे लिया था? रसिया से लिया था। उस टाइम पर यूएसएसआर हुआ करता था। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो कि डायरेक्टली फ्रीक्वेंटली आप लोगों से पूछे जाते हैं कि हमारा जो जस्टिस सिस्टम है वो कहां से लिया गया, तो रसिया से लिया, ठीक है। इसी के साथ में जो यहां पर याद रखना हमारा फ्रीडम, इसी के साथ में इंटीग्रिटी और जो इक्वलिटी वाला है यहां पर, ये हम लोगों ने फ्रांस के संविधान से लिया है, ठीक है, क्योंकि वहां पर जो नेपोलियन बोनापार्ट थे उस टाइम पर, उन्होंने यहां पर अपना नारा लगाया था बेसिकली, ठीक है। तो इक्वलिटी, फर्टर्निटी, भाईचारा मिलकर रहेंगे, वो नारा जो लगाया गया था उस नारे की वजह से यहां पर हम लोगों ने अपने देश के अंदर में बेसिकली इसको लिया, ठीक है। तो ये यहां पर बहुत ही बेसिक सी चीज है जो कि आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। अब एक और छोटी सी बात मैं बता देता हूं आप लोगों को यहां पर प्रियम्बल के बारे में। हमारा प्रियम्बल जो है प्रस्तावना, उसको आप लोग बोलते तो हो यार ये इंट्रोडक्टरी पार्ट है हमारे संविधान का, पर लेकिन इसको इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो स्टार्टिंग में माना नहीं गया था, मना कर दिया था इसको। तो सबसे पहले याद रखना 1960 का केस है यहां पर ये, जो कि यहां पर बेरूबारी, जो कि आप लोगों को केस देखने को मिला था बेरूबारी वाला, ठीक है। तो इसने क्या किया था, इसने बोला preamble is not the part of constitution, तो सुप्रीम कोर्ट में ये एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था, ठीक है, कि प्रियम्बल जो है वो पार्ट नहीं है, क्योंकि आप लोगों को पता है 26 नवंबर को हमारा संविधान का पता चल गया था ये ये होना है, तो प्रियम्बल उसके अंदर में ऐड नहीं किया तो उसको अलग ही लेकर हम लोग चल रहे थे, ठीक है। फिर इसके बाद में एक केस आता है गोलकनाथ साहब का, तो गोलकनाथ साहब का केस आता है 1967 का। उन्होंने क्या बोला, उन्होंने यहां पर यह बोला कि प्रियम्बल जो है वो पार्ट तो है, पर लेकिन हम लोग क्या उसको अमेंड कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं इसका नहीं पता, ठीक है। यहां पर तो बोल दिया था ना तो पार्ट है ना अमेंड कर सकते हैं, यहां पर तो साफ साफ मना कर दिया था। सब चीजों को छाया छत्र छाया बैठा दिया। वो कौन आया, वो याद रखना 1973 केशवानंद भारती केस आया, जिसको नॉर्मली मैं टाइगर केस बोलता हूं। रीजन क्या है, क्योंकि ये टाइगर प्रोजेक्ट से निकल कर आता है, तो इसलिए इसको याद रखना, ये बहुत ही बेसिक है और इंपॉर्टेंट है जो बताने जा रहा हूं, कुछ कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए। केशवानंद भारती केस जब 1973 आया, उन्होंने बोला कि प्रियम्बल प्रस्तावना जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट भी है, ठीक है, और उसको अमेंड कर सकते हैं, उसके अंदर में चेंज भी कर सकते हैं, पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आप लोग बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं कर सकते, यानी कि प्रियम्बल को चेंज कर लो आप लोगों को करना है, पर बेसिक स्ट्रक्चर को आप लोगों को चेंज कतई नहीं करना है, ये बात आप लोग ध्यान रखना। केशवानंद भारती में प्रियम्बल के बारे में भी बोल दिया कि हाँ प्रियम्बल जो है वो पार्ट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है यहां पर, वो इंटरेस्टिंग चीज ये है, ये बोलने के बाद भी हमारे संविधान में प्रियम्बल के अंदर में एक बार अमेंडमेंट हुआ और वो भी 1976 में हुआ, ठीक है। इससे पहले यहां पर प्रियम्बल के अंदर में कोई भी अमेंडमेंट आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। एक बार अमेंडमेंट हुआ और 1976 में वो अमेंडमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको बयालीसवां संविधान में संशोधन बोलते हो। 1976 में बयालीसवां संविधान में संशोधन करके यहां पर तीन शब्द ऐड किए गए थे। अब वो तीन शब्द आप लोग और बता दो, देखता हूं आप में से कौन कौन यहां पर तीन शब्द यहां पर बताता है, ठीक है। वन टाइम अमेंडमेंट हुआ है आज तक हमारे संविधान के अंदर में, अब तक कोई भी संविधान में संशोधन इसके अलावा नहीं किया गया है, पर उसके बाद में अमेंडमेंट करके तीन शब्द यहां पर ऐड किए गए थे।
वो तीन शब्द कौन कौन से हैं, और एक बार हुआ है ये बस ओनली, मैं आप लोगों को ये बता रहा हूं, ठीक है, इसके अलावा कोई यहां पर नहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। तीन शब्द कौन से ऐड किए गए थे जो यहां पर इस टाइम पर, और वो तीन शब्द हैं आप लोगों को बस ओनली देखने को मिलेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं हुआ, इसके अलावा आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। सेक्युलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी, ये तीन शब्द मैंने क्यों पूछा आप लोगों से, ये तीन शब्द मैंने इसलिए आप लोगों से पूछे क्योंकि इसी के ऊपर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था। यूपीएससी ने आप लोगों से दे दिया, एक लाइन दे दी लिखकर यहां पर, उसमें यह बता दिया यूपीएससी ने कि बताओ कौन सा ओरिजिनली हमारा संविधान का बेसिकली यहां था इसमें ये, ठीक है। तो उसमें सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी वर्ड नहीं हुआ करता था। ये यूपीएससी का प्रीलिम्स का क्वेश्चन बता रहा हूं रिसेंटली अभी, ठीक है, या तो ये 2022 का क्वेश्चन है या 2021 का है, हो सकता है 23 का भी हो, मुझे एग्जैक्टली ईयर याद नहीं आ रहा है, पर क्वेश्चन मुझे याद है। तो आप लोगों से ये क्वेश्चन रिसेंटली अभी यूपीएससी ने पूछा है, समझ रहे हैं आप लोग यहां पर। तो ये आप लोग यहां पर याद रखना, इसको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन यूपीएससी पूछ रही है यहां पर, ये छोटी छोटी चीजों से आप लोगों से, तो ये मैं आप लोगों को यहां पर बताना चाह रहा था। यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, वरना फिर मैं आगे चलता हूं। अब थोड़ा सा और गोते आप लोगों के लगवाता हूं यहां पर, जिससे और चीजों को आप लोग समझ लोगे। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मजा आ रहा है तो बता दो, मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। स्टेटिक पोर्शन हो गया, करंट तो पढ़ते ही रहते हैं डेली का, बहुत सारी चीजें हैं, वही घुमा फिरा के हाँ यहाँ पर ये हो गया, वहां पर वो हो गया। थोड़ा सा ये मैं जानना चाह रहा था कि मैं चाह रहा था कि आप लोगों को संविधान के बारे में पता चले, क्योंकि यार जो संविधान बनाया गया है ना, आप लोग एक बार फील करके देखो कि एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने के लिए भी 1934 में हम लोगों ने उसके लिए गुहार लगाई थी। वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने में भी हम लोगों को कितना टाइम लग गया, जगह जगह जाकर अपील करनी पड़ी। और फिर जब ये संविधान बनकर हमारे सामने आता है, इस संविधान को टोटल आप लोगों को पता है लगभग 60 से भी ज्यादा देशों से हम लोगों ने अपना ये संविधान लिया है, मतलब 60 प्लस कंट्री से हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन अपना लिया है। तो आप लोगों को मैं एक किताब पढ़ने के लिए बोल देता हूं तो आप लोग फ्रस्ट्रेट इरिटेट हो जाते हो एक किताब के लिए, और यहां पर आप लोग सोच के देखो कि यहां पर एक किताब के लिए आप लोग इरिटेट हो जाते हो, यहां पर 60 से ज्यादा अलग अलग देश के संविधान के कॉन्स्टिट्यूशन उठाए, वो वहां से मतलब देश के संविधान उठाए, और उसमें से हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो हम लोगों ने यहां पर रखा। तो इसमें आप लोग अंदाजा लगा के देखो इसको कि क्या चीज आप लोग यहां पर समझ सकते हो, ठीक है। तो ये समझ सकते हो आप लोग यहां पर, <clears throat> इससे बेसिक है बिल्कुल, आप लोग यहां पर याद रखना। अभी बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूंगा जो कि आप लोग यहां पर याद रखना। कई सारी तो मैंने बता दी, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारा संविधान लेकर आया गया, फिर इसीलिए हम लोग 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। ये एम एन रॉय साहब के द्वारा पहली बार ये प्रपोज किया गया और कैबिनेट मिशन के द्वारा 1946 में, सोचकर देखो आप लोग यहां पर 34 में मांगा गया था, 46 में प्रॉपर एक्सेप्ट किया गया इसको, ठीक है। कितनी जद्दोजहद करनी पड़ी। ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में दे रखा है यहां पर, चेयरमैन कौन थे वो सारी बातें यहां पर बता रखी है। ये बेसिक बातें आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। अब हमारा जो संविधान था उसका जो आप लोगों को यहां पर बेसिकली जो एक लिखावट आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है, जो उसके अंदर चीजें जो शानदार तरीके से राइटिंग देखो आप लोग कितनी प्यारी लिखी गई है यहां पर। तो ये याद रखना प्रेम बिहारी नारायण रायजादा के हाथों से लिखा गया ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। और दुनिया का सबसे, आप लोग याद रखना दुनिया के बारे में बात कर रहा हूं, दुनिया के सबसे बड़े भारतीय संविधान की मूल कॉपी हाथों से लिखी गई थी, ठीक है। तो ये कितनी बड़ी बात है, यहां पर हाथों से पूरा संविधान यहां पर लिखा गया, ठीक है।
फिर यहां पर इसको प्रिंटिंग प्रेस में लेकर जाया गया। प्रिंटिंग प्रेस कहां पर थी वो, ये आप लोग बताइए, मतलब फर्स्ट कहां पर प्रिंट किया गया ये आप लोगों को बताना है। देखता हूं कौन बताता है आप लोगों में से, फर्स्ट कहां पर प्रिंट किया गया, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों से जानना चाह रहा हूं। ये देहरादून प्रेस के अंदर में फर्स्ट प्रिंटिंग आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो याद रखना देहरादून प्रेस के अंदर में प्रेम बिहारी जो नारायण रायजादा है, इनका नाम आप लोग याद रखना। और संविधान की मूल कॉपी जो थी यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिली थी। संविधान की मूल कॉपी जो थी वो अंग्रेजी में आप लोगों को यहां पर देखने को मिली थी, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहां पर हमारे संविधान की मूल कॉपी अंग्रेजी में थी, जिसको बाद में चलकर उसका हिंदी में भी अनुवाद कराया गया, ठीक है। तो ये इस तरीके की छोटी छोटी चीजें आप लोगों से, देखो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आप लोगों को यहाँ पर बता तो कई सारे सकता हूँ, पर लेकिन वो ये मुझे इतने सारे फैक्ट और फिगर याद आते हैं उस टाइम पर जब मैं पढ़ाने बैठता हूँ, फिर मुझे लगता है कि मैं कहीं का कहीं कहीं का कहीं ना निकल जाऊँ, ठीक है। क्योंकि आप लोगों को पता है जैसे हमारा संविधान इंप्लीमेंट हुआ तो ये चीजें आप लोग याद रखना वो इंग्लिश में था, पर लेकिन हिंदी में इसको लेने के लिए हम लोग को अमेंडमेंट कराना पड़ा था। ये अमेंडमेंट चलिए आप लोग याद रख लेना, यहाँ पर ये याद रखना हमारे संविधान के अंदर में आप लोगों को पता है कि जो हमारा संविधान है उसके बारे में आप लोगों को कुछ आर्टिकल भी याद रखने हैं। कुछ आर्टिकल जैसे हमारा संविधान जो इंप्लीमेंट किया गया, ठीक है, तो इंप्लीमेंट किया गया उसकी जो डेट है वो कौन से आर्टिकल में लिखी हुई है, आर्टिकल 394 के अंदर में वो डेट लिखी हुई है। आर्टिकल 394 के अंदर में वो डेट लिखी हुई है कि इस दिन हमारा संविधान जो है वो इंप्लीमेंट किया गया था। तो इंप्लीमेंटेशन की डे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 394 मैंने क्यों बताया यहां पर ये आर्टिकल, इसको याद रखना, क्योंकि जब हमारे देश के अंदर में हमारा संविधान इंग्लिश में था तो हमको अपना संविधान हिंदी में भी लेकर आना था, तो इसके लिए अट्ठावनवां संविधान में संशोधन किया। अट्ठावनवां संविधान में संशोधन किया, कॉन्स्टिट्यूएंट संविधान में संशोधन किया। कब किया गया यहां पर ये ये किया गया 1987 में। 1987 में अट्ठावनवां संविधान में संशोधन किया गया और हम लोगों ने एक नया आर्टिकल ऐड किया, और वो नया आर्टिकल क्या था, वो नया आर्टिकल था 394 ए। अब ये जब नया आर्टिकल ऐड हो गया 1987 में, तब जाकर हम लोगों ने अपना संविधान जो है वो हिंदी में बेसिकली प्रिंट करना स्टार्ट किया। तो इसके लिए प्रेसिडेंट के हाथ में ये पावर रहती है ये चीज करने के लिए। तो ये क्वेश्चन, ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से यहां पर पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में आप लोग याद रखना, क्वेश्चन ऐसे ऐसे भी पूछे जाते हैं। और जैसे ही संविधान हमारा इंप्लीमेंट हुआ तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और यहां पर जो इंडियन फ्रीडम एक्ट था 1947, वो दोनों यहां पर खत्म हो जाते हैं और हमारा खुद का संविधान इंप्लीमेंट होता है जिसको हम लोग यूज करते हैं। तो हिंदी में संविधान जो है उसके लिए संशोधन किया गया था, ठीक है, ये आप लोग यहां पर याद रखना। इसी के साथ में ये तो आप लोगों को पता है कि लगभग तीन साल लग गए बनाने में, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लगे टोटल हमारा संविधान तैयार करने में, ठीक है। और आज की डेट में भी ये जो संविधान है हमारा संविधान वो प्रॉपर रखा गया है, हीलियम का एक बॉल है बेसिकली यहां पर, जिससे कि यहां पर इसको हमेशा के लिए सुरक्षित रखा जा सके। तो ये भी आप लोगों को हल्का सा इसके बारे में आइडिया रखिएगा, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ताकि ये खराब ना हो, ठीक है। तो हीलियम का एक एक फाइल, हीलियम का आप लोगों को यहां पर एक तरीका, एक केस देखने को मिलेगा जिसमें इसको रखा गया है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन कई बार आप लोगों से पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद रखना। हमारा संविधान जो है बहुत सारे देशों से लिया गया है, वो मैं आप डिस्कस नहीं करूंगा वरना पूरा एक लेक्चर हो जाएगा।
पर हाँ, कुछ बेसिक बातें आप लोग याद रख लेना कि सबसे बड़ा पार्ट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया, ये मैंने आप लोगों को यहां पर बताया था, ठीक है। बाकी पार्लियामेंट्री सिस्टम है, सबसे बड़ा संविधान है, ये फेडरल सिस्टम हम लोग लेकर चलते हैं, ये बातें तो आप लोगों को यहां पर पता ही है, ठीक है। ये बेसिक चीजें आप लोग यहां पर याद रखना। इसी के साथ में यहां पर ओरिजिनल कॉपी जो है, ठीक है, वो स्टोर की गई है कहां पर, ये एक तरीके का हीलियम फाइल केस है जो यहां पर मैंने बताया, ऐसे रखी गई है। इसी के साथ में यहां पर याद रखना 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में फाइनल ड्राफ्ट जो है वो रेडी किया गया, जिसके लिए टोटल मिलाकर 11 सेशन आप लोगों को देखने को मिले इसको बनाने के लिए। टोटल 11 सेशन, 2 साल 11 महीने 18 दिन, लगभग 3 साल लग गए और 11 सेशन यहां पर इसके लिए देखने को मिले। और वो संविधान जो हम लोगों ने 26 नवंबर को एक्सेप्ट किया था, उस संविधान में आज तक टोटल मिलाकर 106 संशोधन हम लोग कर चुके हैं। 106 जो संशोधन किया गया वो रिसेंटली अभी आप लोगों को पता है 33% रिजर्वेशन दिया गया हमारे देश में महिलाओं को। और ये संशोधन कौन से नंबर का संशोधन था, ये 106 था। अच्छा, कौन से नंबर का बिल था ये आप लोग बताइए। तब तक मैं बात करता हूं कि संशोधन में क्या-क्या ऐड किया गया। ये आप लोगों से करंट का क्वेश्चन बन जाएगा, डायरेक्टली आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। इसलिए आर्टिकल यहां पर आप लोगों को जो देखने को मिल रहे हैं उन आर्टिकल के बारे में बात कर रहा हूं। यहां पर आर्टिकल 239 A A, article 330 A, article 332 A, article 334 A, ये नए आर्टिकल इंसर्ट किए गए हमारे संविधान के अंदर में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। ये नए आर्टिकल आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेंगे। याद रखना, जब भी कोई भी अमेंडमेंट किया जाता है, कोई संशोधन किया जाता है संविधान के अंदर में, तो किसी भी आर्टिकल के आगे अगर कैपिटल ए वगैरह कैपिटल शब्द में यहां पर लिखा रहे तो इसका मतलब है कि वो संविधान में संशोधन करके उसको ऐड किया गया है। तो 128वां संविधान का ये संशोधन का बिल था, 106वां संविधान में संशोधन बन गया और 4 नए आर्टिकल आप लोगों के लिए यहां पर ऐड किए गए, जिससे यहां पर 15 साल के लिए महिलाओं को 33% रिजर्वेशन यहां पर मिल जाएगा। अब कहां कहां पर मिलेगा 1/3 रिजर्वेशन, अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो याद रखना लोकसभा के अंदर में आर्टिकल 300 ए इससे यहां पर मिलेगा लोकसभा के अंदर में। आर्टिकल 300 बेसिकली यहां पर आ रहा है 330 ए, ठीक है। नेक्स्ट है 332 यानी कि 332 ए, इससे मिलेगा स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर में, यानी कि जो विधानसभा होती है उसके अंदर में। दिल्ली असेंबली के अंदर में क्योंकि वहां पर भी इलेक्शन होते हैं तो वहां के लिए रखा गया है 239 ए ए, तो वुमेन को यहां पर रिजर्वेशन दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये याद रखेगा। और यहां पर इसके लिए आप लोग बेसिक है, यहां पर ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है। देखो कई बार क्या होता है, हम लोग ये सोचते हैं कि कोई अगर अमेंडमेंट कर दिया, अभी हम लोगों ने यहां पर क्या कर दिया, ये अमेंडमेंट कराया कि ये कब तक रहना है, ये अमेंडमेंट किया कि हम लोगों को ये 15 साल तक रहना है, ठीक है। पर लेकिन इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये नहीं है कि 15 साल के आगे हम लोग इसको एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कई बार आप लोगों को यहां पर ये चीज देखने को मिलती है, हम लोग ये सोच लेते हैं कि इसके आगे इसको एक्सेप्ट, इसको आगे एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, पर लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये यहां पर याद रखना, क्योंकि अब तक जो रिजर्वेशन हमारे देश के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलता है वो कॉन्टिन्यूअसली ऐसे ही चला हुआ आ रहा है यहां पर। तो ये चीज आप लोग यहां पर याद रखना। डायरेक्टली क्वेश्चन आप लोगों से यहां पर पूछे जाएं कल को लेकर ये ऐसे अमेंडमेंट के बारे में तो एटलीस्ट लास्ट के चार से पांच अमेंडमेंट आप लोग यहां पर याद करके जरूर जाना, ठीक है, जो रिसेंट के अभी देखने को मिलते हैं। जैसे यूपीएससी ने जीएसटी के बारे में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था मेंस के अंदर में, ठीक है, और उन्होंने अमेंडमेंट का नाम दे दिया था 101वां अमेंडमेंट, ये नहीं बोला था जीएसटी से रिलेटेड है। अगर आप लोगों को ये नहीं पता है कि ये किससे रिलेटेड है तो लिख लो फिर क्वेश्चन। ये तो आप लोगों को पता ही है नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट जिसको यहां पर खारिज कर दिया था कोर्ट के द्वारा, ठीक है। तो ये सारे के सारे इसमें जो रिसेंट के आप लोगों को देखने को मिलेंगे, एटलीस्ट मैं मैं बोलूंगा आप लोगों से कि लास्ट के पांच अमेंडमेंट आप लोगों को पता होने ही होने चाहिए। तो यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं कई बार, तो इसको आप लोग याद रखना। 101वां जीएसटी देखने को मिलता है। हमारे देश के अंदर अंदर में शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस था, पर लेकिन अदर बैकवर्ड क्लासेस के कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस नहीं था, तो ये भी 102वां संविधान में संशोधन करके कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया। सबसे इंटरेस्टिंग एक तो एक सौ एकवां है, एक सौ एकवां है और एक सौ तीनवां आप लोगों को यहां पर याद रखना है। एक सौ तीनवां है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के बारे में यहां पर बात की जा रही है। याद रखना इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन हमारे देश के अंदर में जो टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है वो संविधान में संशोधन किया गया है एक सौ तीनवां, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर। ये पंद्रहवें और सोलहवें आर्टिकल के अंदर में कुछ क्लोज ऐड की गई है जिसके बेस पर संविधान में आज की डेट में आप लोगों को रिजर्वेशन मिल पाता है। तो ये बहुत ही बेसिक बेसिक सी चीजें हैं जो यहां पर आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। कल को चलकर क्वेश्चन पूछा जाता है तो फिर कहते हैं कहां से आ गया, तो यहां से आ गया। एक बेसिक चीजें याद रखोगे तो कभी इनको भूलोगे नहीं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में नेशनल एम्बलम जो है हमारे देश के अंदर में जो आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिलता है, ये नेशनल एम्बलम है, इसको अडेप्ट किया गया, ठीक है। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में अडेप्ट किया गया हमारा नेशनल एम्बलम। छब्बीस जनवरी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो लीगली एक तरीके से इन्फोर्स हो गई हमारे देश के अंदर में, आप लोगों को पता है। एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि हमारा संविधान लीगली इन्फोर्स हो गया छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ठीक है। पूर्ण स्वराज्य डिक्लेयर कर दिया गया हमारे देश के अंदर में, कंप्लीट इंडिपेंडेंट, जो कि हम लोगों ने डिसाइड की थी बहुत पहले कि हाँ ऐसा कुछ हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। चौबीस जनवरी जो है यहां पर ये याद रखना, चौबीस जनवरी के बारे में भी आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं। ये दो सौ चौरासी कैंडिडेट मेंबर थे यहां पर चौबीस जनवरी को, ठीक है। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में यहां पर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन साइन किया गया, तो यहां पर दो सौ चौरासी मेंबर थे उस टाइम पर साइन करने वालों में। ये सेंट्रल हॉल दिल्ली पार्लियामेंट के अंदर में ये आप लोगों को देखने को मिला, ठीक है। दो हज़ार से भी ज्यादा अमेंडमेंट किए गए हमारे संविधान के अंदर में, तब जाकर फाइनल प्रारूप तैयार हुआ जिसको आज की डेट में आप लोग देखते हो कि हाँ ये है हमारा संविधान, प्यारा संविधान। तो इतनी जद्दोजहद कर कर ये संविधान जो है वो आप लोगों के सामने यहां पर लेकर आया जाता है। तो रेस्पेक्ट किया करो यार, ये ऐसा नहीं है कि कहीं से ऐसे ही निकाल कर लेकर आ गया, ठीक है। ये आप लोगों को पता ही है कि डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो है फर्स्ट जो यहां पर मीटिंग हुई थी, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा का नाम याद रखेगा नाइन्थ दिसंबर को, ठीक है। और फिर कौन बन गए थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साहब जो है वो बन गए थे, ठीक है। ईच पेज जो है वो डेकोरेटेड किया गया, तो आर्टिस्ट यहां पर आप लोगों को देखने को मिले। यहां पर शांति निकेतन से इंक्लूडेड यहां पर ये दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी भी आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो राम मनोहर साहब और नंदलाल बोस साहब, तो इनके नाम भी आप लोग यहां पर याद रखेगा।
तो ये है हमारा दुनिया का सबसे बड़ा संविधान जो आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। सबसे बड़ा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन अगर कोई बोले तो आप लोग याद रखना, और ये ऐसा संविधान है जिसको आज की डेट में आप लोगों को दिल से लगाकर रखना चाहिए, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज नहीं है। क्यों? इसी की वजह से आज की डेट में हम लोग यूनाइट देखने को मिलते हैं, वरना पता नहीं कहां की कहां चली जाती चीजें, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो यहां पर आप लोगों को जो इसके पर्टिकुलर जो टॉपिक के अंदर में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, अब आप लोग यहां पर देख सकते हैं ये सारे के सारे क्वेश्चन। जैसे आज कॉन्स्टिट्यूशन डे है तो करंट के बारे में पूछ लेंगे, ये करंट हो गए, यहां पर आप लोगों का डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि 106वां संविधान में संशोधन कहां कहां पर अमेंडमेंट किया गया, द्रौपदी मुर्मू जी थी प्रेसिडेंट जिनके द्वारा यहां पर इसको साइन किया गया। तो ये चीजें आप लोगों से कई बार पूछ ली जाती है, तो कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां तक कोई डाउट है, कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो बताइए। कैसा लगा ये एक ओवरव्यू आप लोगों को यहां पर सारा रिवीजन करा दिया आप लोगों को। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को इसको सुनने में मजा आया होगा। यस या फिर नो, ऑल क्लियर या फिर कोई डाउट है बताइए कमेंट बॉक्स में, तो मैं जानना चाहता हूं मजा आया कि नहीं आया। ये इतने क्वेश्चन पास्ट में यहां से पूछे जा चुके हैं एग्जाम में जिसकी कुछ हद नहीं है, इतने क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ओके। तो यहां तक कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए, तो ये बेसिक चीजें हैं यहां पर, ठीक है। इंटरेस्टिंग, अभी आज ही के न्यूज़पेपर में एक न्यूज आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी जिसके बारे में आप लोग यहां पर याद रखना। हमारे देश के जो गवर्नर है उसके ऊपर अभी प्रतिबंध लगाया सुप्रीम कोर्ट ने, तो प्रतिबंध जो लगाया उसके बारे में कुछ बेसिक चीजें मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां पर एक आर्टिकल है 168, ये बोलता है कि गवर्नर अंडर द आर्टिकल 168 पार्ट है लेजिस्लेचर का, और ये बाउंड रहना चाहिए यहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल रिजिम के साथ में, यानी कि वो अपने हिसाब से यहां पर काम नहीं करेंगे। तो इसलिए यहां पर जो आर्टिकल 200 के अंदर में उनके पास में तीन कंडीशन यहां पर इनके द्वारा बताई गई है कि कंसेंट दे सकते हैं, विदहोल्ड कर सकते हैं और रिजर्व कर सकते हैं प्रेसिडेंट के लिए। तो जो ये कंडीशन यहां पर बताई गई है, अगर उसने रिजेक्ट कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि बिल की डेथ हो गई है, बिल खत्म हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। फिर से उसको रीइंट्रोड्यूस आप लोग कर सकते हैं। ये बात यहां पर फिर से अभी क्लैरिफिकेशन दी गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जो 27 पेजेस का जजमेंट था उसके अंदर में ये बातें सामने निकालकर यहां पर लेकर आई गई है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, मैं आप लोगों को बता रहा हूं। जो आज का ये लेक्चर है इसको अगर किसी को पहली बार किसी ने सुना है तो बैठकर फिर से एक बार सुन लेना, इनको रिकॉल कर लेना। इतने सारे क्वेश्चन यहाँ पर एग्जाम में आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि आप लोग मतलब क्या ही बोलूं, आप लोग एक तरीके से समझ सकते हैं। पर यार फिर से वही बोलूंगा, मेरा बेसिक पर्पज ये नहीं है कि एग्जाम में बस क्वेश्चन आप लोग अटेम्प्ट कर लो। मेरा बेसिक पर्पज ये रहता है कि जो संविधान है ना, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, इसको फील करने की कोशिश करो आप लोग यहाँ पर एक मिनट के लिए। और जब फील करोगे तो आप लोगों को पता आएगा कि ये एक ऐसी चीज है जिसकी हम लोग को दिल से रेस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये चीज आप लोग हमेशा कोशिश करो कि संविधान की दिल से रेस्पेक्ट करो, चाहे कुछ हो चाहे ना हो, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है हम लोग आज की डेट में इसी की वजह से हैं। वरना अंग्रेजों ने क्या अत्याचार किए हैं, हमारे पॉलिटिकल पार्टी भी इसी की वजह से बंधे रहते हैं, वरना वो भी हमारे सर पे नाचते हुए नजर आते हैं। जो फंडामेंटल राइट है हम लोग को वो इसी की वजह से मिले हुए हैं, जिसकी वजह से हम लोग अपनी लाइफ को सिस्टमेटिक वे में इंजॉय कर पाते हैं। तो ये चीज़ मैं बेसिकली आप लोगों को यहाँ पर बताना चाह रहा था, तो इसलिए यहाँ पर ये सारी चीज़ें डिस्कस की। कईयों को लग रहा होगा कि स्टेटिक पोर्शन पढ़ा दिया <laughs> कभी कभी स्टेटिक का भी मजा ले लिया करो, ठीक है। एग्जाम में एंड एंड टाइम पर स्टेटिक ही काम आता है, करंट तो सब पढ़ लेते हैं, स्टेटिक छोड़ के चले जाते हैं बहुत सारे लोग। तो ये फिर आप लोग यहाँ पर फिर वही काम आता हुआ नजर आता है, ठीक है।
एक पर्टिकुलर मैंने आप लोगों से बात की थी साथी स्कीम के बारे में, ठीक है, मैंने कहा था कि कल बताऊंगा। वो जो साथी स्कीम है, जब मैंने उसके बारे में पढ़ा तो वो बिल्कुल फ्री है आप लोगों के लिए, ठीक है, फ्री है साथी स्कीम, इसके बारे में आप लोग याद रखना। उसके लिए कोई भी पैसा आप लोगों को पे नहीं करना है, तो साथी स्कीम का आप लोग एंजॉय कर सकते हो। साथी स्कीम जो है जिसमें सरकार जो है यहाँ पर बेसिकली आप लोगों के लिए सर्विस प्रोवाइड करा रही है, तो वो सबके लिए है, ये आप लोग यहाँ पर याद रखना। ये मुझे लगा कि आप लोगों को बता देना चाहिए, जिसके बारे में मैंने कल भी आप लोगों से जिक्र किया था, ठीक है। तो उसको लेकर कोई डाउट आप लोग मत रखना। ये बेसिकली एक ऐसी स्कीम है जो सबके लिए फ्री है। मैंने आप लोगों को बोला था कि उसके बारे में पढ़कर एक, एक बार आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है, ठीक है। तो साथ ही का self assessment test and help for the entrance portal, तो ये पोर्टल है हमारे देश के अंदर में, वो सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप लोग अगर चाहें तो आप लोग तैयारी कर सकते हैं उसका इस्तेमाल कर कर, जिसके पास में पैसा नहीं है। सरकार आप लोगों के लिए पैरेलल में यहाँ पर ये चीजें चला रही है, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं इसके बारे में, क्योंकि मैंने बोला था कि आप लोगों को कल इसके बारे में बताऊंगा, तो कई सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सर क्या किया जाए, तो आप लोग देख सकते हो उसको लेकर आप लोग जाकर एक बार, ताकि आप लोगों को उसके बारे में आइडिया लग जाए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बेसिकली मेरा पर्पज ये था कि आप लोगों को उसके बारे में डिटेल में थोड़ा सा आइडिया दे दिया जाए, ठीक है। तो यहां तक कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी है तो बताओ, उसको दूर किया जाएगा। कोई दिक्कत है कोई यहां पर, मजा आया कि नहीं आया है? अब भूलोगे संविधान को, जो जो बातें आप लोगों को बताइए, संविधान कवर करा दिया, प्रियम्बल कवर करा दिया आप लोगों का, बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कवर करा दिए, उसकी पूरी वर्किंग कहां कहां से कैसे चला है वो कवर करा दिया आप लोगों का। तो ये सारी की सारी बेसिक चीजें हैं जो कि डायरेक्ट आप लोगों से एग्जाम के अंदर में पूछी जाती हैं टाइम टू टाइम, ठीक है। आई होप कि आप लोगों के माइंड में यहां तक क्लैरिटी आई होगी। क्लैरिटी आई है येस या फिर नो, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं जो कि आप लोगों से कई बार पूछी जाती है। बाकी यहाँ पर कुछ इक्का दुक्का न्यूज और हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर, जिससे कि आप लोगों को और नॉलेज का एक तरीके से नॉलेज की या फिर बोलो ज्ञान की प्राप्ति हो जाए, है। तो यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर काउंसिल के बारे में। ये आप लोग याद रखना, क्वेश्चन कई बार आप लोगों से पूछे जाते हैं। इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर काउंसिल ये कंक्लूड करती है मेजर डिसीजन। ये यहाँ पर किस, इसके बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है कि यहाँ पर कि इंटरनेशनल टिम्बर ट्रॉपिकल काउंसिल क्या है, इसके बारे में क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये किसके बारे में बात करती है, ये conservation of the world forest के बारे में बात करती है बेसिकली। तो इसके बारे में कुछ बेसिक बातें मैं आप लोगों को बता देता हूं। इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर काउंसिल जो है ये एक international tropical timber council governing body है, जिसका एम है कि कैसे सस्टेनेबल और कंजर्व कर सकते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट क्या होते हैं, जब आप लोग पृथ्वी देखोगे तो पृथ्वी पर आप लोगों को यहां पर बीच में इक्वेटर देखने को मिलेगा, ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर देखने को मिलेगा, नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न देखने को मिलेगा। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट आप लोगों को नजर आएंगे यहां पर जिसके आसपास में होता है, तो उसके बारे में बात की जा रही है। ये साल में एक बार मिलती है और प्रमोट करती है सस्टेनेबल फॉरेस्ट के बारे में। टोटल मिलाकर 75 कंट्री इंक्लूडिंग इंडिया इसका मेंबर है, ठीक है। ये मैनेज करती है 80% of the world tropical forest, responsible है 90% ऑफ द ग्लोबल जो यहां पर ट्रॉपिकल टिम्बर। इसी के साथ में इसका हेडक्वार्टर जो कहां पर है, ये है योकोहामा जापान के अंदर में, ठीक है। और फंडेड की जाती है वॉलंटरी बेसिस पर। वॉलंटरी मतलब जिसका मन करता है, अलग-अलग सरकार जो है यहां पर पैसा दे देते हैं, जिसका मन नहीं करता है वो नहीं देते हैं। स्टेब्लिश की गई थी इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर एग्रीमेंट के द्वारा 1983 में। तो ये एक तरीके से चीजों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जाती है जब कोई इस तरीके की बॉडी आप लोगों के सामने निकल कर आती है, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, थोड़ा सा डिफरेंट है यहाँ पर। एक ये यहाँ पर एक इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पर ये भी प्रोवाइड कराता है, जिसको आप लोग देखते हैं, जो वो सारी बातें बताई है वो यहाँ पर इस चार्ट की फॉर्म में भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, जिसको आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। इंडिया मेंबर जिस बॉडी का होता है उसके बारे में क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्टली पूछा जा सकता है। जैसे इंटर गवर्नमेंटल पैनल है, ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, प्रमोट करती है फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए। 80% यहाँ पर ट्रॉपिकल फॉरेस्ट और 90% ग्लोबल टिम्बर ट्रेड के बारे में ये बातें करती है। ऑल प्रोजेक्ट फंड किए जाते हैं वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन के बेसिस पर। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? 1 2 2 3 1 3 या फिर ऑल ऑफ द अबव। सही आंसर बताइए, देखता हूं कौन इसका सही आंसर देता है। इसका सही आंसर बताइए, देखता हूं कौन इसका सही आंसर बताता है। ये बेसिक है जो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से यहां पर पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है यहां पर? इसका आंसर आप लोगों को डी देखने को मिलेगा। सारी की सारी स्टेटमेंट जो है वो मैंने अभी आप लोगों से डिस्कस की, तो कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां तक कोई भी डाउट आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है, ओके। एक और यहां पर आप लोगों को न्यूज देखने को मिलेगी, मैं ना पानी रखना भूल जा रहा हूं। साइंटिफिक डिस्कवरी के बारे में बात की जा रही है, म्यूजिकल बेसिकली फ्रॉग यानी कि मेंढक। म्यूजिकल मच्छर तो आप लोगों ने सुना है ना <laughs> आप लोगों के खानों में मच्छर की गुनगुनाहट गुनगुनाहट तो आप लोगों ने सुनी होगी कि मच्छर आप लोग गाने सुनाते हुए नजर आते हैं। अब सोचो कि जो मेंढक है वो भी आप लोग गाने सुनाया करेंगे, हैं? मच्छर से परेशान थे, अब मेंढक भी गाने सुनाने वाले <laughs> गाने सुनाने वाले आने लगे। तो दोनों के म्यूजिक्स आप लोग सुन सकते हो और लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। लाइफ में एंटरटेनमेंट जो है वो बना रहेगा। तो ये कहाँ पर डिस्कवर किया गया इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा, जहां से आप लोगों का क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में क्या बातें हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा सकता है इसका नाम क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर नदरीना नोदिहिंग, नदरीना नोदिहिंग ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। बेसिकली एक म्यूजिकल फ्रॉग भी आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप लोग याद रखना है, यहाँ पर ये जो फ्रॉग है नदरीना नोदिहिंग, ये एक तरीके से आप लोगों से जो डिस्कवर किया गया ये एक तरीके से मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर का यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो ये आप लोगों को देखने को मिला इंडिया में नदरीना जीनस जो आप लोगों को निकल कर आए यहाँ पर, ये इंडिया के अंदर में फाउंड किया गया पहली बार। नॉर्मली ये पाई कहाँ पे जाती है? जापान में, ताइवान में, चाइना में, वियतनाम में, लाओस में, थाईलैंड में यहाँ पर देखने को मिलती है, पर अभी यहाँ पर देखने को मिला और इसका नाम रखा गया नदरीना। तो नदरीना नाम क्या थोड़ा सुन के लग रहा है नदरीना क्या निकल के आ गया, कहां से निकल कर आ गया। तो जो नाम है ये है यहाँ पर नाओ धीना, ये रिवर है यहाँ पर बेसिकली जहां पर ये आसपास में देखने को मिला। तो नाओ धीना ये देखने को मिलेगा जिसका नाम रखा गया, बुरी धीना भी इसको बोलते हैं, इसका मतलब है वाइड। तो यहाँ पर धियोंग जो होता है बेसिकली वाइड बोलते हैं। और ये एक रिवर है ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है उसके कनेक्टेड आप लोगों को उसकी ट्रिब्यूटरी नजर आएगी आसाम के अंदर में, जहां से इसका नाम निकालकर ये लेकर आया गया है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के बारे में नाम धप्पा नेशनल पार्क के बारे में पहले भी आप लोगों से पूछा जा चुका है अरुणाचल प्रदेश के अंदर में। तो यहां से भी अगर क्वेश्चन कल को बन जाएगा तो आप लोग यहां पर ये याद रखना कि क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं यहां पर, ठीक है। तो मच्छर के साथ में मेंढक के भी गाने सुनने के लिए तैयार रहिए, खासकर अरुणाचल प्रदेश वासी तो, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर ये चीजें देखने को मिल सकती है, ओके। तो ये है बेसिकली इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। एक छोटा सा एक बच्चे के द्वारा यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था यहाँ पर रैपिड इनोवेशन के बारे में, तो मैंने बोला था कि आप लोगों से यहाँ पर कुछ डाउट होगा तो बताना। तो मैंने यहाँ पर इक्विटी ग्रांट के बारे में बात की थी, ठीक है, जबकि इसमें जो था ये क्वेश्चन गलत हो गया था। क्यों? क्योंकि नॉन इक्विटी ग्रांट के बारे में बात की थी। तो एक बच्चे के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया, सर ये इक्विटी ग्रांट और नॉन इक्विटी ग्रांट क्या होता है? तो मैंने कहा इसको बताते हैं, किस किस को पता है इसके बारे में, आप में से किसी को पता है? नॉन इक्विटी ग्रांट क्या होता है? नॉन इक्विटी ग्रांट एक तरीके से फंडिंग होती है जो फाइनेंस की जाती है किसी पर्टिकुलर एक तरीके से अपनी ओनरशिप को ना सेल करते हुए, ठीक है। जैसे इक्विटी ग्रांट है तो इक्विटी ग्रांट एक तरीके का कॉम्पनसेशन है जो किसी को दिया जाता है परसेंटेज इन द ओनरशिप, यानी कि किसी को अपनी कंपनी की इक्विटी दे देना। तो कंपनी की इक्विटी दे देना हो गया इक्विटी ग्रांट। मान लीजिए आप लोगों ने कोई कंपनी स्टार्ट करी, उस कंपनी का नाम है ABCD, ठीक है। तो ABCD नाम की कोई कंपनी स्टार्ट करी आप लोगों ने, तो ABCD नाम की जो कंपनी है उस कंपनी की अगर आप लोगों ने पांच परसेंट शेयर किसी को दे दिया तो आप लोगों ने पांच परसेंट इक्विटी दे दी, ठीक है। तो ये हो गया एक तरीके से इक्विटी, ठीक है। तो ये इक्विटी शब्द आप लोग यहां पर याद रखना, इसको दूसरे भाषा में हम लोग शेयर बोल देते हैं, ठीक है। तो इसको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इक्विटी का मतलब होता है कि किसी के साथ में शेयर दे देना, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर याद रखना, कई बार क्वेश्चन आप लोगों को इस तरीके की चीजें होती हैं जो आप लोगों के माइंड में, शेयर होल्डर बेसिकली आप लोग बोल सकते हो, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। कुछ भी ऐसा शब्द आप लोगों को लगता है ना टेक्निकल आप लोगों की समझ में नहीं आया, ठीक है। मुझे लग रहा था कि मैंने शेयर मार्केट के बारे में सुनते रहते हैं, तो इक्विटी तो नॉर्मली कहते हैं कि अपनी इक्विटी दे दी, अपनी शेयर दे दिया, तो छोटा सा शब्द था, पर लेकिन फिर भी अगर आप लोगों को लगता है तो इसको आप लोग यहां पर याद रख सकते हैं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी इसके अलावा आज आप लोगों का टेस्ट होगा एप्लीकेशन पर, एक तो टेस्ट होंगे सीडीएस के आप लोगों के, ठीक है, दूसरा टेस्ट होगा आप लोगों का upsc का, जो कि आप लोगों की टेस्ट सीरीज चल रही है यहाँ पर, तो उसको आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। इसके अलावा अपना जो आप लोगों का क्विज चलता रहता है उसको आप लोग अटेम्प्ट कर सकते हैं। और दिसंबर से आप लोगों के लिए यहाँ पर एनसीईआरटी की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, और इसी के साथ में दिसंबर से फ्री टेस्ट सीरीज भी आप लोगों की देखने को मिलेगी, जो कि सबके लिए रहेगी, पेड वाली चलती रहेगी अलग से। ये free current affair test series आप लोगों के लिए यहाँ पर निकल कर आ रही है, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन हुआ करेंगे आप लोगों की। अब अब तक आप लोगों को पचास क्वेश्चन देखने को मिलते थे वीकली, अब हंड्रेड क्वेश्चन का टेस्ट हुआ करेगा आप लोगों का। तो इसका टाइम मैं आप लोगों को बता दूंगा, ये आप लोगों को रेगुलर पार्टिसिपेट यहां पर इसके लिए करना है, ठीक है। और आज शाम को तीन बजे रेडी रहना, जो मंथली करंट अफेयर है अक्टूबर का वो कंप्लीट करेंगे। कोशिश करना एक साथ में बैठ के उसको निपटा लेना, क्योंकि दो घंटे अगर रील देख सकते हो तो दो घंटे आप लोग लगभग इसको भी देख सकते हो। मुझे नहीं लगता है कि इसमें आप लोगों को कोई दिक्कत रहेगी, है कि नहीं? तो उसके लिए आप लोग तैयार रहना। तो all the best to all of you.
दोनों चीजों के लिए। और ये सारी चीजें सिस्टमेटिक वे में लेकर चलो, रिवीजन जितना शानदार तरीके से करोगे उतना ही अच्छे से आप लोग चीजों को लेकर चलोगे, ठीक है। तो कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। सी सेट की भी टेस्ट सीरीज है वहां पर, ठीक है। सी सेट की भी टेस्ट सीरीज है अलग से, सी सेट की भी टेस्ट सीरीज है, upsc की भी टेस्ट सीरीज है, सीडीएस की भी है। जल्दी आप लोगों को जो आर ओ आर ओ की क्लासेस चल रही हैं आप लोगों को, उसकी भी टेस्ट सीरीज आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेंगे। वहां पर बहुत सारी चीजें हैं, आप लोग एप्लीकेशन पर एक बार जाकर देखो तो सही, ठीक है। तो वो चीजें आप लोग यहाँ पर अच्छे से देखो एक बार जाकर, तो आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। अलग से है सी सेट की भी टेस्ट सीरीज, ठीक है, तो वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आज का लेक्चर कैसा लगा, कौन सा पार्ट आज के लेक्चर का आप लोग याद कर पा रहे हैं, रिकॉल कर पा रहे हैं, जरा बताइए जरा, मैं अभी तो देखूं कि कौन सी चीज आप लोगों को याद आ रही है। तो सारी चीजें सिस्टमेटिक वे में आप लोगों को लेकर चलनी है। रिवीजन जितना ज्यादा करोगे उतना बेहतरीन है, चीजों को उतने ही लंबे समय तक आप लोग याद रख पाओगे। आज के लेक्चर का फीडबैक क्या है ये बताना, और बाकी आंसर राइटिंग ग्रुप में आप लोग रेगुलर अच्छे से आंसर लिखते रहो, और आंसर राइटिंग ग्रुप भी आप लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर सीरियस हो रियलिटी में, ठीक है। आज की डेट में हर जगह आप लोग चाहे अभी बात कर लो, जैसे आरओ के बारे में बात कर लो, upsc के बारे में बात कर लो, स्टेट पीसीएस के बारे में बात कर लो, आईबी वाला एग्जाम आ रहा है उसमें भी एसए पूछा जा रहा है आप लोगों से लिखने के लिए। तो आंसर राइटिंग तो आप लोग स्टार्ट कर ही दो, थोड़ा बहुत लिखना स्टार्ट करो, इससे आप लोग चीजों को अच्छे से यहाँ पर एंजॉय कर पाओगे, ठीक है, जिससे कि आप लोग अच्छे से सारी चीजों को आप लोग लेकर चल सकते हो, ठीक है। बाकी अच्छे से मजे करते रहो, और अगर चीजें पसंद आती है तो फीडबैक जरूर दिया करो, अपना प्यार दिखाया करो, लाइक या फिर डिसलाइक कर कर, ठीक है। डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है मुझे, पर हाँ बताया करो कि डिसलाइक क्यों किया, ताकि उसको आगे आने वाले टाइम में इंप्रूव किया जा सके। तो आज का लेक्चर मजेदार था कि नहीं, बाकी कोई और दिक्कत कोई समस्या परेशानी हो तो बताओ, पर लेकिन आठ बजे आप लोग जरूर जरूर तैयार रहना, ठीक है। और एनसीईआरटी की क्लासेज है उसके लिए भी रेडी रहना, जल्दी उसके लेक्चर आप लोग स्टार्ट होंगे जैसा मैंने बताया था, ठीक है। तो अच्छे से एंजॉय करते रहो और आगे बढ़ते रहो। और भी कोई सेवा पानी करनी हो तो बता देना, उसको भी हम लोग देख लेंगे, ठीक है। डाउट सेशन, चलो ठीक है, पूछ लो क्या पूछना है, बैठा तो हूं मैं यहीं पे। <laughs> डाउट तो मैंने बोला था ना कमेंट बॉक्स में लिख देना, जो दो तीन मुझे डाउट लगे, एक बच्चे ने मेल किया था तो वो मैं लेकर आ गया, यहाँ पर इक्विटी वाला था और वो वाला सेहत वाला था, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताई। थंबनेल क्या लगा रखा है स्टार्टिंग में, एक्सप्लेन तो किया था थंबनेल के बारे में, थंबनेल में क्या था, थंबनेल तो मैंने स्टार्टिंग में एक्सप्लेन किया था, कोई दूसरा है क्या थंबनेल आज? रतन टाटा जी को ब्लॉक कर दो। हाँ रतन टाटा जी कौन है? रतन टाटा जी, ये रतन टाटा जी के नाम से बदतमीजी काट रहा है बंदा। बिहार पीसीएस के लिए Answer writing test series, answer writing test series में यार ना पूरी टीम लगती है। आप लोग सोच के देखो, मान लीजिए तीन हज़ार बच्चे जुड़ गए, तीन हज़ार बच्चों की कॉपी चेक करने के लिए पता है कितने लोग लगेंगे, आप लोग समझ रहे हो उस चीज़ के लिए। तो उसके लिए इसीलिए यहाँ पर डेमो आंसर आप लोगों के लिए दिया जाता है, उसके लिए थोड़ा सा वेट करिए, उसके लिए आगे चीज़ें थोड़ी सी रहेंगी, ठीक है। मंथली पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में होंगी, ठीक है। रिवीजन करने की स्ट्रेटजी के ऊपर मैं एक्स्ट्रा वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है ना। बिहार के लिए मैं देखता हूं यार, बिहार, उड़ीसा और यूपी के लिए कई सारे बच्चों ने बहुत सारे बेसिकली मेल भेज रखे हैं, ठीक है। मेल आईडी है study lover veer at the rate Gmail dot com. Interview यार देखो आप लोगों के ऊपर डिपेंड होता है, ठीक है। आप लोग जिसमें कंफर्टेबल फील करते हो उसमें आप लोग बोल सकते हो, बाइलिंगुअल भी आप लोग बेसिकली बोल सकते हो, ऐसा नहीं आप लोग मतलब एक तरीके से बैलेंस बना के चल सकते हो नॉर्मली, ठीक है। तो ऐसा नहीं है उसमें, बस सबसे बड़ी बात है कि आप लोग अपनी बात सिस्टमेटिक वे में रख रहे हो। आंसर राइटिंग की स्टार्टिंग अगर आप लोग करनी है, सबसे आसान तरीका है पहले अपना बैठ के जो आज आप लोगों ने मान लीजिए लेक्चर देखा, इस लेक्चर में से कौन से पॉइंट है जो आप लोग लिख सकते हो बिना देखे, उसको लिखने की कोशिश करो। आंसर राइटिंग का मतलब है अपना माइंड जो है उसको प्रिपेयर करना काम को करने के लिए, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगा। यूपीएससी कोर्स की वैलिडिटी अना एक्सटेंड करने के लिए, यूपीएससी कोर्स की वैलिडिटी जो है वो एक्सटेंड की जाएगी। जैसे आप लोगों का कोर्स की जो डेट है बेसिकली दिसंबर, आप लोगों की कोर्स जो है वो मेंस तक है, जो यूपीएससी का मेंस होगा उस तक है। जैसे ही वो मेंस खत्म होगा तो आप लोगों के लिए एक छोटा सा एक कोई माइन्यूट सा एक, एक कूपन लगा दिया जाएगा जिसमें आप लोग आसानी से उसको बारह महीने के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए टेंशन मत लेना, ठीक है। एसए की क्लास कब से स्टार्ट होगी? जल्दी स्टार्ट होने वाली है, मैम से बात हो रही थी मेरी, तो जल्दी उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगी एसए की क्लास भी, ठीक है। नोडल एजेंसी क्या होते हैं? सेंटर एजेंसी जो बेसिकली अथॉरिटी होती है जिसके पास में, उनको नोडल एजेंसी बोलते हैं, ठीक है। नहीं कहते कि जैसे नोड यहां पर सारी चीजें आगे कनेक्ट हो जाती हैं, ठीक है। हिंदी सेपरेट आरओ के लिए, ठीक है, इसको भी करते हैं, ठीक है। हाँ, उसकी वैलिडिटी मैंने बताया था एक्सटेंड करेंगे, बहुत ही माइन्यूट से प्राइस में एक्सटेंड कर दी जाएगी उसकी वैलिडिटी, ठीक है। तो उसके लिए टेंशन मत लेना आप लोग यहाँ पर, आप लोग पहले पूरा तो हो जाने दो, अभी तो पूरा साल बचा है, नवंबर में बैठे हुए हैं, लगभग अगले अक्टूबर तक के एंड तक है, सितंबर में आप लोग का पेपर है, तो वहां तक तब तक देखने को मिल रही है आप लोगों की। तो सितंबर तक आप लोगों का मेंस होगा ना, तो वहां तक अभी एक साल लगभग पड़ा हुआ है, पहले उसको देखते तो रहिए, फिर एक्सटेंड कर देंगे, उसके लिए टेंशन मत लीजिए आप लोग यहाँ पर, ठीक है। फ्लैग कमेटी में मतलब मेंबर थे बेसिकली जो डिसाइड कर रहे थे कि हमारा झंडा कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो वो फ्लैग कमेटी बनाई गई थी कि हमारा झंडा किस तरीके का होना चाहिए, उसके अंदर क्या क्या कलर, क्या क्या चीजें, वो सब चीजें डिसाइड करने के लिए, ताकि हमारे देश को रिप्रेजेंट कर सकें।
अगर ऑप्शनल का कोर्स आएगा तो उसमें याद रखना उस कोर्स को आप लोग अभी भी यूज कर सकते हो और आगे के लिए भी बेसिकली ये आप लोग ऐसे समझ सकते हो। जैसे अभी जो ऑप्शनल का कोर्स आएगा, अगर आप लोगों को लग रहा है कि अभी आप लोगों को रिविजन करना है फटाफट तो वो तो हो ही जाएगा, बाकी आगे के लिए आप लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, उसका करते हैं, ठीक है, आरओ वाले का करते हैं उसका हिंदी में, टेंशन मतलब आप लोग। If governor withhold the assent to the bill, he has to send, he has to give the assent to the bill. If bill pass second time in the legislature again has other option. वो पास कर दिया जाता है तो गवर्नर के पास में जाएगा, जैसे ही पास होने के बाद में गवर्नर फिर उसको रोक नहीं पाएगा, गवर्नर को एसेंट देना ही देना पड़ेगा, ठीक है, गवर्नर फिर उसको नहीं रोक सकता है, ये असंवैधानिक हो जाएगा, ठीक है। नेचर लवर में क्लास देखना बंद कर दूंगा, ओके, मैंने कोई फालतू कमेंट नहीं किया है। कोशिश क्या करो कि पढ़ाई वाले कमेंट किया करो, ठीक है, पढ़ाई वाले कमेंट एक दूसरे को अप्रिशिएट करो, सपोर्ट करो, उल्टे सीधे कमेंट मत किया करो, ठीक है, उससे कुछ फायदा नहीं है। अपना लेक्चर है, पढ़ने आए हो तो पढ़ाई को एंजॉय करो, ठीक है। सोशियोलॉजी ऑप्शनल क्या, सोशियोलॉजी ऑप्शनल की क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, ठीक है, हाँ जल्दी क्लास स्टार्ट होने वाली है इसकी। अभी इसके बारे में मैं मैम से डिस्कस करके दोनों से उसके बारे में बात कर दूंगा। और ज्योग्राफी वाली, हाँ ज्योग्राफी वाली भी आप लोग की तीनों सारे एक साथ में मैं बोल दूंगा आप लोगों को, ठीक है। हैप्पी संविधान दिवस टू ऑल ऑफ यू। चलो अब ध्यान रखो, अच्छे से एंजॉय करो, ठीक है। आंसर राइटिंग ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए कौन से नंबर, यार ये लिखा तो है आप लोगों को सामने, कई सारे बच्चे तो डायरेक्ट मेल करते हैं बोलने के बाद भी। ये स्कैन करना है आप लोगों को यहाँ पर, इसको स्कैन करने के बाद में, या फिर ये यूपीआई आईडी लिखी हुई है यहाँ पर आप लोगों के सामने, ये दिखती नहीं है क्या? हजार बार मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, उसके बाद भी मतलब आप लोग बेसिकली ये बातें कैसे बोल लेते हो आप लोग ये चीजें इस तरीके से। मैंने कितनी बार ये दिखाया, आप लोग खुद बताओ, आप लोग खुद सोच के देखो इसके बारे में, कितनी बार मैं आप लोगों को यहाँ पर ये चीज दिखा चुका हूँ। आप लोगों को डेली दिखाता हूं कि आंसर राइटिंग ग्रुप, जब भी मैं आंसर राइटिंग ग्रुप के बारे में बात करता हूं तो वहां पर सबसे पहले मैं आप लोगों को वही दिखाता हूं, ठीक है। देखो यहां पर ये, ये स्कैन करना है, यहां पर ये नंबर है, ये सारी चीजें मैं आप लोगों को हमेशा दिखाता हूं। इसके बारे में मतलब फिर भी आप लोग यार इस तरीके से, मतलब कितने दिनों से दिखा रहा हूं मैं, अभी भी ये पूछ रहे हैं कि पेमेंट कहां पे करना है इसके लिए, और वहां पर भी पूछते हैं कमेंट बॉक्स में, उसमें भी वहां पर कि सर से पूछते हैं, सर कहते हैं सर ये बता दिया करो, मैंने कहा बता तो चुका हूं यार, उसके बाद भी बार बार आप लोग यार ये सुना करो चीजें ढंग से थोड़ा सा।
चलो आज के लिए यहीं पर समाप्त करते हैं। लव यू ऑल. अपनी सेहत का ध्यान रखो, अपने परिवार का ध्यान रखो और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपनी पढ़ाई का ध्यान रखो, ठीक है। तो अच्छे से लाइफ को एंजॉय करते रहो। कोई भी दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो मैं यहाँ हूँ, ठीक है। उन्हें कहते हैं मैं अभी जिंदा हूँ। <laughs> तो टेंशन मत लेना, अभी और बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं पाइपलाइन में, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, कई सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। बहुत ही शानदार तरीके से तैयारी करते हुए नजर आएंगे। बहुत सारे बच्चे ढीले पड़ गए थे दीपावली में और अभी यहाँ पर छठ पूजा सेलिब्रेट करके आए हैं, तो फिर से शानदार तरीके से चीज़ों को लेकर चलेंगे, ठीक है। चलिए फिर bye bye, tata, see you. और हाँ, टेस्ट सीरीज के टाइम पर पहुंच जाना, जिस जिसने भी यहाँ पर टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करनी है तो अच्छे से पहुंच जाना। और अभी 25% का जो डिस्काउंट चल रहा है वो भी आप लोग अवेल कर सकते हैं, वो सब जगह लग रहा है, ठीक है। तो वो आप लोग देख लेना जहां पर भी आप लोग उसको यूज करना होगा, ठीक है। तो फिर ताकि आप लोग चीज़ों कर सकें। और एनसीईआरटी कोर्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर कीजिए, क्योंकि जैसे ही कोर्स स्टार्ट होगा फिर वो वाली चीज़ें उसकी चेंज होगी, जैसा मैंने बताया था। तो किसी को लग रहा है कि अफोर्डेबल, मोस्ट अफोर्डेबल कोर्स यहाँ पर लेना है तो उसमें आप लोग सबके साथ में उसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं। हाँ, नए बैच आएंगे, बता रहा हूँ अभी, उसके बारे में अनाउंसमेंट किया जाएगा, पहले आप लोग इसको देख लो, ठीक है। चलिए फिर, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, love you all, take care, मौज लो, रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो। और हैप्पी संविधान दिवस टू ऑल ऑफ यू, सबको संविधान दिवस की शुभकामनाएं। घर वालों को भी बताना कि ये डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, नॉर्मली घर वालों को नहीं बताते हम लोग ऐसे डे के बारे में, ठीक है। इसके बारे में अवेयरनेस फैलाओ ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि लोगों को पता चले कि हमारा संविधान है यार, इसके बारे में सबको पता लगना चाहिए, ठीक है। ओके, बताना जरूर घर वालों को, पूछूंगा मैं कल किस किस ने अपने घर वालों के साथ में शेयर किया है संविधान दिवस, बताना कि क्या क्या संविधान में हम लोगों ने पढ़ा है, जो जो पढ़ा है सारा पढ़ा देना उनको बैठा के आज। <laughs> भले ही वो जूते चप्पल मारने लगे, भाग यहाँ से। <laughs> ठीक है, पूरा संविधान पढ़ा देना आज घर वालों को बैठ के, ठीक है। चलो फिर <laughs> नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, ठीक है ना। अपना ध्यान रखिए, एग्जैक्ट टाइम पर पहुंच जाना, शाम को 3 बजे आप लोग की मंथली वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे ढंग से, ठीक है ना। चलो फिर, लव यू यार, टेक।